जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका self study classes with Sumit Jain YouTube channel और दोस्तों ऐप में। दोस्तों बहुत सारे स्टूडेंट को ऐप डाउनलोड नहीं करते बन रहा है या फिर कर भी लिया है तो कोर्स भी नहीं देख पा रहे हैं। तो मैं आज उनको बता दूं कि ये जो Self Study Classes इस प्रकार से जब आप प्ले स्टोर से करते हैं तो ये आपका वेल जो है आइकन उसमें लगा हुआ है, है ना। तो इस प्रकार से Self Study Classes आपको सर्च करना है और ऐसे आइकन में आपको ऐप मिलने वाला है, ठीक है। तो दोस्तों हम देखें कि प्ले स्टोर में आपको इस प्रकार से दिखेगा ये Self Study Classes, ठीक है। ये प्ले स्टोर में आपको Self Study Classes का ऐप दिखने वाला है, ठीक है। ये इमेज उसमें डली है, ये आइकन, ये लोगो उसमें डला है, ठीक है। अब दोस्तों इसको इंस्टॉल करना है, यहां से आप इंस्टॉल करेंगे, ठीक है। अब इंस्टॉल करेंगे तो वहां पर आपको नंबर मांगेगा, जीमेल नंबर मांगेगा, तो आपको ओटीपी आएगा, तो आप रजिस्टर करके आगे बढ़ेंगे। प्रयोगवाद को आज हम पढ़ने वाले जितने भी साथी हैं, सबसे पहले तो एक बार वीडियो को लाइक कर देंगे। और ये सेशन अपना रोज निरंतर इसी तरह 9 बजे होता है, ठीक है। 9 बजे हम इस सेशन में पढ़ते हैं। इस सेशन को दोस्तों हमें बताना है कि अज्ञेय ने कुल कितने सप्तकों का प्रकाशन किया, अज्ञेय ने कुल कितने सप्तकों का प्रकाशन किया, ये आपको चयन करना है। चार विकल्प हैं आपके सामने, चार में से आप चयन करिए कितने सप्तकों का इन्होंने प्रकाशन किया था वो आपको बताना है। 5, 4, 2 या फिर 3। कितने सप्तकों का इन्होंने प्रकाशन किया? प्रश्न क्रमांक 1 आपके लिए पूछा गया। एक, एक का उत्तर आपको बताना है। सभी लोग बताइए, एक साथ वीडियो को आपको लाइक करके बताना है, एक साथ आपको बताना है कि अज्ञेय ने कितने सप्तकों, कितने सप्तकों का प्रकाशन किया, ये आपको चयन करना है। चलिए, तो कितने सप्तकों का इन्होंने प्रकाशन किया था? 5, 4, 3 या फिर 2 सप्तकों का। तो आपने उत्तर बता दिया सर 4 सप्तकों का इन्होंने प्रकाशन किया था और आपका उत्तर है विकल्प नंबर वी। वी नंबर आपका सही होगा। अज्ञेय ने कुल 4 सप्तकों का प्रकाशन किया था। सप्तक में दोस्तों 7 कवि होते हैं, चारों सप्तक इस प्रकार से हैं। तार सप्तक 1943, दूसरा तार सप्तक 1951, ठीक है, तीसरा तार सप्तक 1959 और चौथा तार सप्तक उन्नीस सौ उन्यासी, ठीक है। इसको आपको याद रखना। अब प्रयोगवाद के प्रवर्तक का नाम आपको लिखना है। प्रयोगवाद के प्रवर्तक कौन माने जाते हैं, लिखिए जल्दी से कमेंट में। प्रयोगवाद के जो प्रवर्तक माने जाते हैं वो कौन माने जाते हैं, इसका उत्तर आपको बताना है। चार विकल्प हैं और दोस्तों आपका यहां पर बिल्कुल सही हो जाएगा उत्तर। प्रयोगवाद के जो प्रवर्तक माने जाते हैं वो माने जाते कौन? अज्ञेय। अज्ञेय यानी कि आपका जो विकल्प नंबर वी है वो बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। अज्ञेय आपका राइट आंसर हो जाएगा, बी नंबर आपका सही हो जाएगा।
अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन यहाँ पर प्रयोगवाद के प्रवर्तक अज्ञेय हैं। प्रयोगवाद का आरंभ सन 1943 ईस्वी में सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय के संपादकत्व में प्रकाशित तार सप्तक से माना जाता है, ठीक है, इसको आपको याद रखना है। अब अगला क्वेश्चन है, शमशेर बहादुर सिंह द्वारा लिखित दो आब किस विधा की कृति है? दो आब बताना है, किस विधा की प्रकृति बताना है, ये किस विधा की मानी जाती है दोस्तों, कमेंट में लिखिए आप सभी। शमशेर बहादुर सिंह द्वारा लिखित दो आब किस विधा की कृति है? दो आब किस विधा की कृति है? और आपने बिल्कुल सही चयन किया है कि सर दो आब जो है, ये सबसे बड़ी बात तो ये है कि ये शमशेर बहादुर सिंह की कृति है और ये किसकी है? तो ये है दोस्तों, ये क्या है? एक काव्य है। क्या है? काव्य। किस विधा की है? तो एक काव्य विधा की है, यानी कि आपका उत्तर डी नंबर बिल्कुल सही है। डी नंबर जो आपने बताया वो बिल्कुल सही आंसर है, ठीक है। बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला जो प्रश्न आपका है दोस्तों, वो यहां पर आपको बताना है कि दोआब के बारे में अपन ने पढ़ा कि शमशेर बहादुर से हैं, इन्हें क्या कहा जाता है दोस्तों? कवियों का कवि कहा जाता है। शमशेर बहादुर सिंह को कवियों का कवि, और दोआब इनकी काव्य की विधा है या इनकी एक रचना है दोस्तों, उसको आपको याद रख लेना, ठीक है। जिन भी साथियों ने अभी तक दोस्तों ऐप डाउनलोड नहीं किया वो ऐप जरूर डाउनलोड करें। और अगला क्वेश्चन आपके लिए बताना है कि जयशंकर प्रसाद की किस कृति की कृतियां किस विकल्प में हैं? विकल्प में आपको चयन करना है, तो किस विकल्प में है जयशंकर प्रसाद की कृतियां बताइए। नीरजा, शांत गीत, स्मृति की रेखाएं, पथ के साथी, झरना, लहर, ध्रुव स्वामिनी, स्कंदगुप्त, है ना, इनमें से आप चयन करिए। जयशंकर प्रसाद की कृतियां किस विकल्प में हैं? प्रश्न क्रमांक चार, किस विकल्प में है जयशंकर प्रसाद की कृतियां, ये आपको बताना है। और चार का आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा जयशंकर प्रसाद की कृतियां किस विकल्प में है, उत्तर हो जाएगा झरना, लहर, ध्रुव स्वामिनी और स्कंदगुप्त। यानी कि आपका राइट आंसर क्या है? विकल्प नंबर बी, बी नंबर आपका सही हो जाएगा। बी जिन्होंने बताया उनका आंसर बिल्कुल सही है, ठीक है, बी नंबर आपका सही है। और दोस्तों झरना, लहर, ध्रुव स्वामिनी जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित कृतियां इस प्रकार से हैं, इनको भी अपन को पढ़ना है। देखिए झरना, लहर, ध्रुव स्वामिनी, स्कंदगुप्त, ठीक है, ये आपको याद रख लेना, ये मानी जाती हैं दोस्तों। उर्वशी, वन मिलन, प्रेमराज, कानन कुसुम, आंसू, कामायनी, ये सभी जो रचनाएं हैं ये जयशंकर प्रसाद की हैं, ठीक है। मछली घर नामक काव्य संग्रह के संपादकत्व हैं, संपादक हैं, संपादक बताना, मछली घर के बताएंगे दोस्तों। मछली घर नामक एक काव्य संग्रह पूछा जाता है, कई बार पाया दोस्तों। इस काव्य संग्रह के जो संपादक हैं वो कौन माने जाते हैं, ये आपको बताना है। कॉमेडी गुरु, प्रश्न क्रमांक पांच में आप बताइए कि मछली घर नामक काव्य संग्रह के संपादक कौन हैं? प्रश्न क्रमांक अपना पांच है और पांच का बिल्कुल सही आंसर है, बोले सर मछली घर में, मछली घर में विजय देव नारायण शाही, विजय देव नारायण शाही मछली घर में, कहां पर? मछली घर में। और उत्तर आपका बी नंबर बिल्कुल सही है। मछली घर नामक काव्य संग्रह के संपादक विजय देव नारायण शाही हैं, है ना। इनके द्वारा साखी, संवाद तुमसे, जबकि लक्ष्मीकांत वर्मा ने अतुकांत तीसरा पक्ष, धर्मवीर भारती ने अंधायोग कनुप्रिया नामक काव्य संग्रहों की क्या किया दोस्तों? संपादन किया। इनका आपको याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, तार सप्तक काव्य संग्रह का प्रकाशन कब हुआ? तार सप्तक बताना है, तार सप्तक काव्य संग्रह का प्रकाशन कब हुआ? प्रश्न क्रमांक छह, उन्नीस सौ उनतालीस, उन्नीस सौ चालीस, उन्नीस सौ बयालीस या फिर उन्नीस सौ तैतालीस। तार सप्तक काव्य संग्रह का प्रकाशन कब हुआ बताइए। और आपका तार सप्तक काव्य संग्रह आपसे पूछा गया और तार सप्तक पूछा गया तो उत्तर चला जाता है 1943 ईस्वी। 1943 यानी कि आपका जो डी नंबर है 1943 वो बिल्कुल सही है, ठीक है, डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। तार सप्तक काव्य संग्रह का प्रकाशन 1943 ईस्वी में हुआ था और तार सप्तक में सात कवियों की रचनाएं संग्रहित हैं, है ना। ये कवि कौन थे दोस्तों? एक तो अपन ने इसको याद किया था, तार सप्तक के कवियों को कैसे याद किया था? नेमी मुक्त भारत की प्रभागिरी राम की आज्ञा से, है ना। तो नेमी से क्या बनेगा? नेमी चंद्र जैन। मुक्त से क्या बनेगा? मुक्ति बोध। नेमी मुक्त भारत की, तो भारत से क्या बनेगा? भारत भूषण अग्रवाल, है ना। प्रभागिरी तो प्रभाकर माचवे, गिरी से गिरजा कुमार, ठीक है, इनको अपन को याद रख लेना, रामविलास शर्मा। और दोस्तों आज्ञा से तो अज्ञेय। ये सात कवि थे जिनकी रचनाएं दोस्तों तार सप्तक 1943 में प्रकाशित हुई थी, यानी कि ये तार सप्तक के कवि माने जाते हैं। कभी-कभी क्वेश्चन आता है कि निम्न में से बताइए कौन सा तार सप्तक का कवि नहीं है। तार सप्तक की जब बात होती है दोस्तों तो इसका जो सही नाम होता है तार सप्तक का, वो तार सप्तक होता है। इसे पहला तार सप्तक नहीं कहा जाता है ना। ये भी पूछा जाता है कि कौन सा नाम सही है, तो अपन को नाम सही में जब भी पूछा जाए तो अपन को याद रख लेना कि इसका नाम तार सप्तक ही है, ठीक है, इसको याद रखेंगे। अगला है गजानन माधव मुक्तिबोध। गजानन माधव मुक्तिबोध की रचना चांद का मोह टेढ़ा में कौन सी कविता संकलित नहीं है? चांद का मोह टेढ़ा आपको पता है, ये गजानन मुक्तिबोध मैंने आपको बताया था कि जब व्यक्ति की मुक्ति हो जाती है तो उसका मुंह कैसा हो जाता है? टेढ़ा, टेढ़ा हो जाता है। बोले मेरे चांद का मुंह है टेढ़ा हो गया, है ना। तो मुक्ति हो जाती जब, तो मुक्ति हो जाती है, इसको याद रखना है। और गजानन माधव मुक्तिबोध चांद का मोह टेढ़ा में कौन सी कविता संकलित नहीं है पूछा, तो नहीं है मैं दोस्तों ये आपका उत्तर हो जाएगा कौन सा? जन्मदिन की धूप में। बाकी भूल गलती एक स्वप्न कथा, ब्रह्म राक्षस, ये कविताएं संकलित हैं, इसको याद रखेंगे। अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ेंगे कि जन्मदिन की धूप में कविता गजानन माधव मुक्तिबोध की रचना चांद का मोह टेढ़ा में संकलित नहीं है, जन्म की धूप में, है ना, ये गजानन माधव मुक्तिबोध की, इसको याद रखो। अगला क्वेश्चन आपको बताना कि कौन सा रचनाकार तार सप्तक में सम्मिलित नहीं है, कौन सा रचनाकार तार सप्तक में सम्मिलित नहीं है, ये आपको बताना है, ये आपको चयन करना है। बताइए कौन सा रचनाकार है जो तार सप्तक में सम्मिलित नहीं माना जाता, आपको कमेंट में इसका उत्तर लिखना है, लिखिए कौन सा रचनाकार नहीं माना जाता तार सप्तक में। और यहां पर दोस्तों अपन ने पढ़ा था कि सर रामविलास शर्मा तो है तार सप्तक में, प्रभाकर माचवे भी तार सप्तक में है, मुक्तिबोध भी तार सप्तक में है, लेकिन कौन नहीं है? केदारनाथ अग्रवाल, केदारनाथ सह, सॉरी केदारनाथ सिंह, ये केदारनाथ सिंह तार सप्तक में सम्मिलित नहीं है, यानी कि आपका उत्तर यहां चला जाता है विकल्प नंबर डी की तरफ, और डी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाता है, जो बिल्कुल सही आप लोगों ने बताया। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे साथियों, यहां पर आ जाते हैं तार सप्तक की स्थापना 1943 ईस्वी में अज्ञेय ने किया, है ना, और तार सप्तक में संकलित कवि रामविलास शर्मा, अज्ञेय, मुक्तिबोध, गिरजा कुमार माथुर, भारत भूषण अग्रवाल, प्रभाकर माचवे, नेमी चंद्र जैन, जबकि केदारनाथ सिंह तार सप्तक के कवि ना होकर तृतीय सप्तक के कवि माने जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, अज्ञेय द्वारा संपादित चार सप्तकों में तीन कवित्रियां भी संकलित हैं। अब आपको बताना है वो कवित्रियां कौन कौन सी संकलित हैं, आपको चयन करना है, उत्तर क्या हो जाएगा। अज्ञेय द्वारा संपादित चार सप्तकों में तीन कवित्रियां भी संकलित हैं, वो कौन कौन सी हैं? प्रश्न क्रमांक नौ, नौ का उत्तर आप बताइए। शकुंतला माथुर, कीर्ति चौधरी, सुमन पांडे, इनमें से बताना है कि दोस्तों संपादित चार तार सप्तकों में जो कवित्रियां सम्मिलित हैं वो कौन कौन सी हैं, बताइए। और यहां पर आपका राइट आंसर है, एक तो शकुंतला माथुर हैं, हरि भवानी शकुन करे, है ना, दूसरे तार सप्तक से संबंधित हैं शकुंतला माथुर माथुर, ठीक है, कीर्ति चौधरी तीसरे तीसरे तार सप्तक से हैं, जबकि सुमन राजे ये चौथे तार सप्तक से संबंधित हैं। अब एक क्वेश्चन ऐसा भी आता है कि निम्न में से बताइए कौन से दूसरे तार सप्तक से संबंधित हैं, तो शकुंतला माथुर दूसरे से, कीर्ति चौधरी तीसरे तार सप्तक से और सुमन राजे चौथे तार सप्तक से। तो ये तीनों ही दोस्तों ऐसी कवित्रियां हैं जो तार सप्तक से सम्मिलित मानी जाती हैं और उत्तर चला जाता है विकल्प नंबर बी, ठीक है। अब यहां पर अगला क्वेश्चन आपको बताना है कि कौन तार सप्तक में शामिल नहीं है, तार सप्तक में शामिल कौन नहीं है ये बताइए आप लोग, अज्ञेय, शमशेर, मुक्तिबोध या फिर नेमी चंद्र जैन, यानी कि 10 का आंसर, इनमें से कौन तार सप्तक में शामिल नहीं है।
कौन नहीं है तार सप्तक में? तार सप्तक यानी कि दोस्तों ये वो है कि क्या है, ठीक है, इसको याद रख लेना, इनमें से कौन तार सप्तक में शामिल नहीं, ये आपसे पूछा गया, उत्तर चला जाता है शमशेर। शमशेर बहादुर ये तार सप्तक में शामिल नहीं थे। ये क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है। मैंने कई बार आपको ट्रिक बताया कि अगर प्रथम तार सप्तक को याद करना तो ये ट्रिक याद कर लेना, नैमी मुक्त भारत की प्रभागिरी राम की आज्ञा से। अगर दोस्तों आपको क्या करना है, अगर आपको याद करना है क्या सेकंड यानी कि दूसरे तार सप्तक का याद करना है तो आप याद कर लेना, हरि भवानी शकुन करे शेर नरे रघु धर्म करे, है ना। तो अज्ञेय द्वारा 1943 में सात कवियों का एक मंडल बनाया गया और तार सप्तक का संकलन कर एवं संपादन किया, इनको याद रखेंगे, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन आपको बताना है कि प्रयोगवाद को सर्वाधिक प्रभावित किया तो किसने किया, प्रयोगवाद को सर्वाधिक प्रभावित किसने किया, ये आपको बताना है। बताइए, चयन करिए, इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा वो आपको बताना है। प्रयोगवाद को सर्वाधिक किसने प्रभावित किया, ये आपको उत्तर बताना है। और उत्तर आपका यहां पर राइट आंसर मार्क्सवाद ने, अस्तित्ववाद ने, प्रगतिवाद ने या फिर छायावाद ने। प्रयोगवाद, प्रयोगवाद जो दोस्तों 1943 में स्टार्ट होता है, है ना, और प्रयोगवाद सबसे पहले प्रयोगवाद शब्द का जो प्रयोग किया था वो नंद दुलारे वाजपेयी ने किया था, ये भी पता है आपको, है ना। और प्रयोगवाद को सर्वाधिक प्रभावित किया तो वो किसने किया, अस्तित्ववाद ने। ये कई बार एग्जाम में पूछा गया है ना, एग्जाम में, यानी कि बी नंबर अस्तित्ववाद आपका बिल्कुल सही है। प्रयोगवाद को सर्वाधिक प्रभावित किया है किसने, अस्तित्ववाद ने। और अस्तित्ववाद ने प्रयोगवाद को सर्वाधिक प्रभावित किया। मार्क्सवाद ने प्रभावित किया दोस्तों किसे, प्रगतिवाद को, है ना, ये आपको पता होगा। और दोस्तों अस्तित्ववाद ने प्रयोगवाद को सर्वाधिक प्रभावित किया। प्रयोगवाद ने साहित्य में पहली बार व्यक्तित्व अस्मिता, निजी व्यक्तित्व और निजता को बहुत महत्व दिया और इसमें क्षण को महत्व देकर जीवन को भरपूर ढंग से जीने की चाह है। प्रयोगवादी कवि व्यक्तिक प्रेम की, व्यक्तिक प्रेम की दोस्तों है ना सहज स्वीकृति पर बल देते हैं। अगला क्वेश्चन है फंतसी, फंतासी के बारे में या फैंटेसी के बारे में, फैंटेसी बोलते ना अपन, फैंटेसी, फैंटेसी के बारे में आपको बताना है दोस्तों। फैंटेसी के बारे में आप बताइए, इसमें से ये चार विकल्प है हमारे सामने कि फैंटेसी के बारे में कौन सा वक्तव्य सही नहीं है, बताइए। फैंटेसी के बारे में सही नहीं है तो क्या नहीं है, फैंटेसी का प्रयोग यथार्थ सृष्टि के निषेध के लिए होता है। फैंटेसी का प्रयोग दोस्तों प्रयोग अतिरंजनापूर्ण वर्णन के लिए होता है, या फिर दोस्तों फैंटेसी का प्रयोग एक समानांतर संसार के निर्माण के लिए होता है, या फिर फैंटेसी का प्रयोग सत्य निरूपण के लिए होता है। अपन बोलते ना कि सर फैंटेसी के बारे में वक्तव्य सही नहीं है पूछा, तो नहीं में आपका बिल्कुल सही आंसर होगा कि फैंटेसी का प्रयोग यथार्थ सृष्टि के निषेध के लिए होता है। ये कथन आपका गलत है, यानी कि ये कैसा है, ये सही नहीं है, ये कथन सही नहीं है, यानी कि आपका जो एक नंबर है वो बिल्कुल सही होगा। फैंटेसी का प्रयोग यथार्थ सृष्टि के निषेध के लिए होता, यह वक्तव्य ये सही नहीं है, जबकि फैंटेसी के बारे में सही वक्तव्य फैंटेसी का प्रयोग सत्य निरूपण के लिए, फैंटेसी का प्रयोग समानांतर संसार के निर्माण के लिए, फैंटेसी का प्रयोग अतिरंजन पूर्ण वर्णन के लिए होता है। इसका आपको उत्तर सही लगना है। अब दोस्तों यहाँ पर आओ, यहाँ पर आओ, थोड़ा सा कैसे आपको उत्तर पहचानना है, इस प्रकार के जब क्वेश्चन आते हैं तो इसको एक बार देखना है, चारों विकल्प आपको देखना है कि देखो फैंटेसी का प्रयोग अतिरंजनापूर्ण वर्णन के लिए होता है, फैंटेसी का प्रयोग एक समानांतर संसार के लिए होता है, है ना, फैंटेसी का प्रयोग सत्य निरूपण के लिए होता है, तो आपको ये विकल्प सही लग रहा, सत्य निरूपण, समानांतर, अतिरंजनापूर्ण। जब आपको ये विकल्प, तीन विकल्प लगभग सही लग रहे हैं, एक समान लग रहे हैं, है ना, तो आपको चौथे विकल्प की ओर ध्यान देनी चाहिए कि दोस्तों यथार्थ सृष्टि के निषेध के लिए, है ना, तो आपका उत्तर ए नंबर। इस प्रकार की अगर क्वेश्चन आए तो चारों विकल्प पर आप ध्यान देना है, चारों विकल्प पर आप ध्यान दोगे, तीन विकल्प अगर आपको एक से लग रहे हैं कि ये विकल्प लगभग एक ही बात को प्रोजेक्ट वो कर रहे हैं, फोर्स कर रहे हैं, है ना, तो दोस्तों चौथा विकल्प अपन को अपने आप मिल जाता है कि ये निश्चित ही जब तीन एक समर्थन में है तो ये चौथा ही गलत होगा। ठीक है, इस प्रकार के क्वेश्चनों को इस प्रकार आपको पहचानना है। अगर ऐसे पहचानोगे तो आप कभी गलत नहीं करके आओगे, है ना। अब यहां पर आते मुक्तिबोध की किस प्रकार को प्रतिबंधित, किस पुस्तक को प्रतिबंधित किया गया। प्रश्न क्रमांक तेरह, तेरह का आंसर आपको बताना है कि मुक्तिबोध की किस पुस्तक को प्रतिबंधित किया गया था। विपात्र को, एक साहित्यिक की डायरी को, या फिर चांद का मुंह टेढ़ा, या भारत इतिहास और संस्कृति को। प्रश्न क्रमांक तेरह, मुक्तिबोध की किस पुस्तक को प्रतिबंधित किया गया था, ये बताइए। और उत्तर बिल्कुल क्या सही हो जाएगा, मुक्तिबोध की किस पुस्तक को प्रतिबंधित किया गया। अपन ने पढ़ा था कि सोजे वतन, दोस्तों सोजे वतन जो कहानी थी वो किसकी थी, प्रेमचंद जी की। इसको क्या कर लिया गया था, सोजे वतन इस रचना को, इस रचना को जब्त कर लिया गया था। चिंगारी, चिंगारी दोस्तों एक बेचन शर्मा उग्र की उग्र की चिंगारी को जब्त कर दिया गया था, है ना, उसको भी प्रतिबंधित कर दिया गया। फिर मुक्तिबोध की वो रचना कौन सी थी जो दोस्तों मध्य प्रदेश सरकार द्वारा इसे प्रतिबंधित कर दी गई थी? किसे? भारत इतिहास और संस्कृति को। भारत इतिहास और संस्कृति को प्रतिबंधित कर दिया गया था। मुक्तिबोध की पुस्तक भारत इतिहास और संस्कृति को प्रतिबंधित किया गया था। उल्लेखनीय है कि मध्य प्रदेश शासन द्वारा भद्रता, नैतिकता के विरुद्ध ठहराई गई इस पुस्तक पर वह मध्य प्रदेश न्यायालय ने मुकदमा चला था, जिसका निर्णय या इसके 10 आपत्तिजनक अंशों को हटाकर इसे पुनः प्रकाशित किया जा सकता है। इस पुस्तक की भूमिका में मुक्तिबोध ने लिखा है कि यह इतिहास की पुस्तक नहीं है, इस अर्थ में कि सामान्यतः इतिहास में राजाओं, युद्धों, राजनीतिक उलटफेरों का जैसा विवरण रहता है वैसा इसमें नहीं है। युद्धों और राजवंशों के विवरण में नाटक कर मैंने अपने समाज और उसकी संस्कृति के विकास पथ पर अंकित किया है। इस प्रकार से तो मुक्तिबोध की दोस्तों ये रचना, इसको याद रख लेना, भारत इतिहास और संस्कृति, इसको अपन को याद रख लेना। अगला क्वेश्चन है प्रियंवद। आपका अगला क्वेश्चन है प्रियंवद निम्न में से किस कविता से संबंधित हैं? प्रियंवद बताना है तो किससे संबंधित हैं बताइए। प्रियंवद किससे संबंधित है? चार विकल्प हैं, चार में से दोस्तों आपको चयन करना है। सही उत्तर क्या हो जाएगा? प्रश्न क्रमांक चौदह, प्रियंवद निम्न में से किस कविता से संबंधित है? ये आपको याद रख लेना है। और उत्तर क्या हो जाएगा? उत्तर क्या हो जाएगा? उत्तर हो जाएगा असाध्य वीणा। क्या हो जाएगा? असाध्य वीणा आपका सही उत्तर हो जाएगा। बोले सर असाध्य वीणा, ये आद्य वीणा लिखा है, ये असाध्य वीणा है, है ना, बी नंबर सही है। ये दोस्तों प्रियंवद इनसे संबंधित है, असाध्य वीणा से संबंधित हैं। अज्ञेय द्वारा रचित असाध्य वीणा का पात्र है प्रियंवद, है ना। अज्ञेय की अन्य कविताओं में दोस्तों कितनी नाव में कितनी बार, आंगन के पार द्वार, इंद्रधनुष रौंदे हुए, इनको याद रख लेना है। और कितनी नाव और कितनी नाव में कितनी बार के लिए इन्हें कुछ पुरस्कार भी मिला है वो आप लोग बताते हैं। बताइए कितनी नाव में कितनी बार के लिए कौन सा पुरस्कार मिला है। प्रयोग अपने आप में इष्ट नहीं है वरन वह साधन है, यह कथन किस बात से संबंधित है बताइए। सभी लोग लाइक जरूर कर देना। और दोस्तों जिन भी साथियों ने अभी तक ऐप डाउनलोड नहीं किया है ना, तो प्ले स्टोर में आप सर्च कर लेना। प्ले स्टोर में आपको सर्च करना है Self Study Classes, है ना। आप Self Study Classes सर्च करते हो दोस्तों तो आपको ये सारे के सारे मटेरियल मिल जाता है। प्रयोग अपने आप में इष्ट नहीं है वरन वह साधन है, ये कथन किस बात से संबंधित है? उत्तर चला जाता है प्रयोगवाद से। किससे संबंधित है? प्रयोगवाद से संबंधित है। और डी नंबर आपका बिल्कुल सही है, डी सही है। उक्त कथन प्रयोगवाद से संबंधित है और ये कथन अज्ञेय जी का, अज्ञेय जी ने कहा था दोस्तों। और अगर एक कभी क्वेश्चन आ जाए आपसे कि प्रयोगवाद का सबसे ज्यादा विरोध किसने किया, तब भी आपका उत्तर क्या हो जाएगा? अज्ञेय। और अगर क्वेश्चन आ जाए कि प्रयोगवाद के प्रवर्तक कौन थे, तब भी आपका उत्तर क्या हो जाएगा? अज्ञेय, है ना।
और दोस्तों दूसरा तार सप्तक की भूमिका में इन्होंने लिखा था कि प्रयोग का, प्रयोगवाद का आरंभ सन 1943 में सच्चिदानंद हीरानंद बादशाह अज्ञेय के संपादकत्व में प्रकाशित तार सप्तक से माना जाता है। और तार सप्तक में सात कवि संग्रहित थे। कौन कौन से? हरि भवानी भारत, नैमी मुक्त भारत की प्रभागिरी राम की आज्ञा से, है ना? तो अज्ञेय, रामविलास शर्मा, मुक्तिबोध, प्रभाकर माचवे, नेमी चंद्र जैन, गिरजा कुमार माथुर और भारत भूषण अग्रवाल। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, एक दूसरे से भिन्न भिन्न, एक दूसरे से भिन्न भिन्न नए विचारों नए विचारों एवं रचना शैलियों के जो सात कवि प्रयोगवाद के कवि के रूप में प्रसिद्ध हुए, उनकी कविताओं के संग्रह का सही नाम क्या था? लो बताइए, सही नाम क्या था? इतना सरल क्वेश्चन आपका उत्तर हो जाएगा तो क्या हो जाएगा? बिल्कुल विरोधी भी थे और प्रवर्तक भी ये थे। ये प्रयोगवाद जो नाम दिया था नंद दुलारे, नंद दुलारे वाजपेयी ने, उसके विरोधी थे प्रयोगवाद के। काय के? प्रयोगवाद के। उन्होंने कहा था कि ये प्रयोग का कोई वाद नहीं है, प्रयोगवाद, प्रयोग का कोई वाद नहीं है, है ना। और दोस्तों इसका उत्तर आपका डी नंबर सही है, तार सप्तक, है ना। एक दूसरे, यहां अपन ने ये पढ़ा था ना ये कि प्रयोग अपने आप में इष्ट नहीं है, वरन वह साधन है। वह कथन किस बात से संबंधित है? प्रयोगवाद से संबंधित है। और दोस्तों इसके बाद इन्होंने ये कहा था कि प्रयोग बाद दोस्तों कोई प्रयोग का बाद नहीं है, है ना। इस प्रकार से इन्होंने एक कथन कहा था अज्ञेय जी ने, और प्रयोगवाद का सबसे ज्यादा विरोध भी इन्होंने किया था। जैसे हम पढ़ते हैं कि छायावाद की कवित्री मानी जाती है, आपसे पूछा जाता है कि महादेवी वर्मा किस वाद से संबंधित हैं, किस काल से संबंधित हैं, तो आप बताते हो छायावाद से संबंधित है महादेवी वर्मा। लेकिन दूसरा क्वेश्चन अगर आपसे पूछा जाएगा कि छायावाद का सबसे ज्यादा विरोध किसने किया, तो आपका उत्तर हो जाएगा महादेवी वर्मा ने। ऐसे ही आपसे पूछा जाएगा कि प्रयोगवाद के प्रवर्तक कौन है, तो आप लगाओगे अज्ञेय। लेकिन एक क्वेश्चन आए आपसे पूछा जाए कि प्रयोगवाद का सबसे ज्यादा विरोध किसने किया, तब भी उत्तर क्या हो जाएगा? अज्ञेय। ठीक है, इन क्वेश्चनों को आपको रखना है दोस्तों, क्योंकि ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्यों पूछे जाते हैं? क्योंकि ये कंफ्यूजन वाले होते हैं, है ना। अब ये कोई नहीं सोचेगा, जिसको नहीं पता वो ये नहीं सोचेगा कि यार जो व्यक्ति प्रयोगवाद का प्रवर्तक है वो प्रयोगवाद का विरोध क्यों करेगा, जो कवित्री छायावाद की है वो छायावाद की, छायावाद का विरोध क्यों करेगा, है ना। तो इस प्रकार से दोस्तों ये क्वेश्चन आते, कंफ्यूजन वाले आते हैं। ठीक है, तो प्रयोगवाद का जन्म छायावाद और जिस किसकी रूढ़ियों की प्रतिक्रिया में हुआ था, ये आपको बताना। प्रयोगवाद का जन्म छायावाद और किसकी रूढ़ियों की प्रतिक्रिया में हुआ था, तो किसकी रूढ़ियों की प्रतिक्रिया में हुआ था? प्रतीकवादी, है ना, प्रतीकवाद, रीतिकाल, प्रगतिवाद या फिर भक्ति काल। तो आपको पता है कि प्रयोगवाद का जन्म छायावाद और प्रगतिवाद, छायावाद और प्रगतिवाद की रूढ़ियों के विरुद्ध प्रतिक्रिया स्वरूप हुआ था, यानी कि आपका उत्तर सी नंबर। अब आपसे कभी-कभी क्वेश्चन आता है कि प्रगतिवाद किस से प्रभावित है, तो अपन ने पढ़ा था कि सर ये मार्क्सवाद से प्रभावित है, मार्क्सवाद से प्रभावित माना जाता है। आपसे कहा जाता है कि राजनीति के क्षेत्र में जो साम्यवाद है, राजनीति के क्षेत्र में जो साम्यवाद है, साहित्य के क्षेत्र में वो प्रगतिवाद है, है ना। तो याद रख लेना, प्रयोगवाद का जन्म छायावाद और प्रगतिवाद की रूढ़ियों से माना जाता है, इसको याद रख लेना। दोस्तों ये कालखंड है 1918 से 36 से लेकर के क्या माना जाता है, छायावाद। 36 से 43 माना जाता है प्रगतिवाद, और 43 से दोस्तों ये माना जाता है कौन सा, प्रयोगवाद। इसको अपन याद रखेंगे। भवानी प्रसाद मिश्र की कविताएं किस सप्तक में है? भवानी प्रसाद मिश्र की आपको चयन करना है किस सप्तक में है, पहले सप्तक में है, दूसरे सप्तक, तीसरे सप्तक या फिर चौथे सप्तक में मानी जाती है। भवानी प्रसाद मिश्र की कविताएं आपको चयन करनी है और पहले सप्तक, दूसरे, चौथे या फिर तीसरे में। कमेंट करके जल्दी से आपको लिखना है। वीडियो को एक बार लाइक जरूर कर देना है। और भवानी प्रसाद मिश्र की कविताओं की अगर बात हो रही है तो बोले सर अपन ने पढ़ा था, इनको याद करना है। तार सप्तक से एक क्वेश्चन आता है हमेशा, है ना, हमेशा आता है। इसलिए दोस्तों अपन ने पढ़ा है कि सर हरि भवानी शकुन करे, शेर नरे रघु धर्म करे, यानी कि हरि भवानी, हरि भवानी और हरि भी हैं और भवानी हैं, इसलिए दो, दो हैं, दो भगवान हैं, तो तार सप्तक भी कौन होगा, द्वितीय होगा। हरि भवानी, तो हरि भी हैं भवानी भी हैं, मतलब दो हैं, तो द्वितीय तार सप्तक से संबंधित होंगे कौन, भवानी। तो भवानी यानी कि दो नंबर आपका बिल्कुल सही है। भवानी प्रसाद मिश्र की कविताएं दूसरे तार सप्तक में संग्रहित हुई और दूसरा तार सप्तक प्रकाशित हुआ था दोस्तों उन्नीस सौ इक्यावन में, इसको याद रख लेना। अब यहां पर दोस्तों अगला क्वेश्चन बताना कि कौन सी काव्यकृति गिरजा कुमार माथुर की नहीं है, कौन सी नहीं है, नाश और निर्माण, है ना, या फिर शिलापंख चमकीले, छाया मत छूना या बुनी हुई रस्सी। कौन सी काव्यकृति गिरजा कुमार माथुर की नहीं है, ये आंसर आपको चयन करना है। उत्तर आपका क्या हो जाएगा, उत्तर आपका 19 का बताना है कि कौन सी काव्यकृति गिरजा कुमार माथुर की नहीं है और नहीं है पूछा है तो नाश और निर्माण तो है, शिलापंख चमकीले है, छाया मत छूना ये भी है, लेकिन कौन सी नहीं है, बुनी हुई रस्सी, है ना, बुनी हुई रस्सी, इसको आपको याद रख लेना है। और दोस्तों ये डी नंबर आपका, डी नंबर बिल्कुल सही है, बुनी हुई रस्सी गिरजा कुमार माथुर की नहीं है, यह कृति भवानी प्रसाद मिश्र की है, जबकि, जबकि नाश और निर्माण, शिलापंख चमकीले, छाया मत छूना, है ना, साक्षी रहे वर्तमान, ये सारी की सारी रचनाएं गिरजा कुमार माथुर की हैं। अगला क्वेश्चन है, धर्मवीर भारती की काव्य कृति कनुप्रिया में किसका वर्णन है? दोस्तों अपन ने कवि प्रिया एक रचना पढ़ा है। कवि प्रिया के रचनाकार कौन माने जाते हैं? बोले सर केशव दास। लेकिन कनुप्रिया के रचनाकार कौन है? तो आपको बताना है कनुप्रिया के रचनाकार हैं दोस्तों कौन? धर्मवीर भारती, है ना। तो इसको याद रखेंगे, धर्मवीर भारती की काव्य कृति कनुप्रिया में किसका वर्णन है? तो उत्तर चलाता राधा के नवीन रूप, राधा के नवीन रूप का वर्णन है, यानी कि ये नंबर आपका उत्तर हो जाएगा, ये नंबर सही हो जाएगा, ये राइट आंसर हो जाएगा। धर्मवीर भारती की काव्य कृति कनुप्रिया में राधा के नवीन रूप का वर्णन है। इस काव्य में राधा और कृष्ण के प्रेम का चित्रण किया गया। धर्मवीर भारती मूलतः प्रेम के कवि हैं, इनका भी आपको याद रख लेना। और धर्मवीर भारती की जो रचनाएं पूछी जाती हैं, ठंडा लोहा, बोले धर्म, धर्म की शरण में जब आते हैं तो कितना भी गर्म लोहा हो ठंडा हो जाता है, धर्म के बिना अंधा युग, है ना, धर्म कानों को प्रिय लगता है, तो कनुप्रिया। सात गीत, बोले सात गीत, वर्ष में सात गीत गाते हैं हम धर्म के, सात गीत गाते हैं, तो धर्म से याद कर लेना। बोले धर्म की शरण में लोहा कितना भी गर्म हो ठंडा हो जाता, तो धर्मवीर भारती। अंधा युग हो जाएगा अगर धर्म नहीं होगा तो, है ना, तो अंधा है युग धर्म के बिना, तो अंधा युग धर्मवीर भारती। कानों को प्रिय लगता है धर्म, तो कनुप्रिया धर्मवीर भारती, है ना। यहां पर देखो किसने सात नए कवियों को लेकर के 1943 में तार सप्तक नामक एक काव्य संग्रह प्रकाशित किया था, तो किसने किया था ये बताना है, केदारनाथ सेन ने, अज्ञेय, जगदीश गुप्त या गिरजा कुमार माथुर ने। बताइए, चयन करिए प्रश्न क्रमांक 21 का आंसर आपको चयन करना है। किसने सात नए कवियों को लेकर 1943 में तार सप्तक नामक एक काव्य संग्रह प्रकाशित किया था? तो वो है दोस्तों बी नंबर, बी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, अज्ञेय आपका राइट आंसर हो जाएगा, अज्ञेय ने किया था और बी आपका सही है, है ना। सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय ने सात नए कवियों को लेकर 1943 में तार सप्तक नामक एक काव्य संग्रह प्रकाशित किया और अज्ञेय जी ने इन कवियों को राहों का अन्वेषी कहा। ये क्वेश्चन भी आता है कि तार सप्तक के कवियों को क्या कहा जाता है, तो इन्हें कहा जाता है राहों का अन्वेषी, है ना। और दोस्तों अज्ञेय जी ने उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में दूसरा तार सप्तक, उन्यासी में तीसरा, उनसठ में तीसरा और उन्यासी में चौथा, ठीक है। तो इस प्रकार से कुल मिला के कितने तार सप्तकों का प्रकाशन हुआ? चार तार सप्तकों का, ठीक है। चार तार, तार सप्तक आप याद रखेंगे। यहां पर असाध्य वीणा कविता के रचनाकार का नाम आपको बताना है। असाध्य वीणा कविता के रचनाकार कौन है बताइए? धर्मवीर भारती हैं, केदारनाथ अग्रवाल, भवानी प्रसाद मिश्र या फिर सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय। तो 22 असाध्य वीणा कविता के रचनाकार कौन माने जाते हैं? चयन करिए सभी लोग, असाध्य वीणा के रचनाकार कौन माने जाते हैं? उत्तर क्या हो जाएगा? प्रश्न क्रमांक 22 और 22 का आंसर क्या हो जाएगा आपका? असाध्य वीणा कविता के रचनाकार का नाम और उत्तर चला जाता है सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय। सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय, और डी नंबर आपका बिल्कुल सही है, ठीक है। असाध्य वीणा कविता के रचनाकार सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय हैं। इनकी अन्य कविताएं कलगी बाजरे की, है ना, सांप नदी के दीप, हरी घास पर क्षणभर, जितना तुम्हारा सच, ठीक है, शब्द और सत्य, यह दीप अकेला, सोन मछली, कमल के फूल, सतपुड़ा के जंगल, है ना, इनको आपको याद रख लेना है दोस्तों। और वाणी की दीनता और ये गीत फरोस, इसको भी याद रख लेना, ये भवानी प्रसाद मिश्र की रचना है, सतपुड़ा के जंगल आदि, ठीक है। हमें प्रयोगवादी कहना उतना ही सार्थक या निरर्थक है जितना हमें कवितावादी कहना, है ना। उक्त कथन किसका है? उक्त कथन आपको बताना है, कथन किसका है, ये कथन आपको चयन करना है, जल्दी से चयन करिए। ये कथन किसका माना जाता है? हमें प्रयोगवादी कहना उतना ही सार्थक या फिर निरर्थक है, बताइए। क्वेश्चन इसका सही क्या उत्तर हो जाएगा? हमें प्रयोगवादी कहना उतना ही सार्थक और निरर्थक है, इस प्रश्न को आपको बताना है। और उत्तर चला जाता है सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय की तरफ, और ए नंबर आपका सही है। हमें प्रयोगवादी कहना उतना ही सार्थक या निरर्थक है, ये राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपको बताना है, यहां पर कविता में कहने की आदत नहीं पर कह दूं, कविता में कहने की आदत नहीं पर कह दूं, वर्तमान समाज में मैं चल नहीं सकता, पूंजी से जुड़ा हुआ हृदय बदल नहीं सकता। ये बताना है, ये बताना है दोस्तों आपको कि ये पंक्ति किस कवि की है। कविता में कहने की आदत नहीं पर कह दूं, वर्तमान समाज में समय में चल नहीं सकता, चल नहीं सकता, पूंजी से जुड़ा हुआ हृदय बदल नहीं सकता। ये पंक्तियां किस कवि की मानी जाती हैं, ये बताइए, सभी लोग बताइए। सभी का आंसर क्या हो जाएगा? 24 का आंसर। और दोस्तों ये जो पंक्ति है, ये पंक्ति मानी जाती है, ये पंक्ति मानी जाती है, है ना, किसकी मानी जाती है? मुक्तिबोध की। मुक्तिबोध यानी आपका बी नंबर मुक्तिबोध बिल्कुल सही है। उपर्युक्त पंक्ति प्रयोगवादी कवि मुक्तिबोध की है, है ना, और इनके द्वारा रचित एक अन्य पंक्ति है दोस्तों, अब अभिव्यक्ति के सारे खतरे उठाने ही होंगे, तोड़ने होंगे मठ और गढ़ सभी। ये ये उक्ति भी दोस्तों मुक्तिबोध की कई बार पूछी गई है, ठीक है। कौन सा काव्य संग्रह सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय का नहीं है? कौन सा काव्य संग्रह नहीं है? हरी घास पर छरबड़, है ना, इंद्रधनुष रौंदे हुए, इत्यलम और भूरी भूरी खाक धूल। कौन सा काव्य संग्रह सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय का नहीं है? ये क्वेश्चन आपको बताना है प्रश्न क्रमांक 25 का।
तो 25 में आपका बिल्कुल सही है। काव्य संग्रह सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय का नहीं है तो वो कौन सा नहीं है? भूरी भूरी खाक धूल। भूरी भूरी खाक धूल यानी कि आपका बी बिल्कुल सही है। भूरी भूरी खाक धूल सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय का काव्य संग्रह नहीं है, बल्कि गजानन माधव मुक्तिबोध का काव्य संग्रह है। शेष सभी हरी घास पर क्षणभर उन्नीस सौ उनचास, है ना। इंद्रधनुष रौंदे हुए थे उन्नीस सौ सत्तावन, इतलाम उन्नीस सौ दोस्तों ये छियालीस अज्ञेय के काव्य संग्रह माने जाते हैं, है ना। इसको आपको याद रख लेना। भग्न दूत, चिंता, बाबरा हेरी, है ना, ये सारी की सारी रचनाएं अज्ञेय की आपको पढ़ना है। फिर अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे हम। अगला क्वेश्चन आपको बताना है कि कुंवर नारायण का काव्य संग्रह है तो कौन सा है? कुंवर नारायण का काव्य संग्रह कौन सा है, ये आपको चयन करना है। चयन करिए सभी लोग, वीडियो को लाइक जरूर करते रहिए। और जिन भी साथियों ने अभी तक ऐप डाउनलोड नहीं किया, Self Study Classes का बढ़िया मौका है पंजाब मास्टर कैडर वालों के लिए, जूनियर टेट एग्जाम वालों के लिए दोस्तों संपूर्ण कोर्स आपके लिए उपलब्ध है, प्लस ट्रिकी वीडियो, है ना, प्लस टेस्ट, प्लस विस्तृत अध्ययन, व्याकरण और दोस्तों लाइव क्लास है, सारी चीजें आपको वहां पर उपलब्ध हैं ऐप पर। तो ये कोर्स मात्र आपके लिए लॉन्च किया गया ग्यारह सौ रुपए में। आपको पांच हजार दस हजार की जरूरत नहीं है, आप पांच हजार दस हजार नहीं, इस कोर्स में आप एक साल तक पूरा वैलिड रहेगा ये कोर्स। सौ रुपये महीने भी आपको इस कोर्स में नहीं लग रहे, है ना। तो आप दोस्तों इस कोर्स को एडमिशन ले सकते हैं, अपनी तैयारी कर सकते हैं। और हाशिए का गवाह है, यानी कि डी नंबर कुंवर नारायण का काव्य संग्रह है, हाशिए का गवाह है, और डी नंबर की तरफ आपका उत्तर चला जाता है। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन यहां पर अपन को थोड़ा सा इन रचनाओं को पढ़ना है, कवि और उनके काव्य संग्रह पढ़ेंगे। तो कुंवर नारायण के पढ़े पहले, है ना, इनको देखें दोस्तों, चक्रव्यूह, आत्मजयी, परिवेश हम हम तुम, है ना, कोई दूसरा नहीं, इन दिनों बाज श्रवा के बहाने, हाशिए का गवाह है, ये कुंवर नारायण की है दोस्तों, है ना। अब ये याद रख लेना, ये आत्मजयी कई बार पूछा गया, ये बाज श्रवा के बहाने कई बार पूछा गया, है ना, चक्रव्यूह भी पूछी गई। इन रचनाओं को, इन काव्य संग्रहों को याद रखना है। विजयदेव नारायण शाही की बात करें तो साखी, है ना, शाही, साखी, मछली घर, संवाद तुमसे, मछली घर संवाद तुमसे, ये भी आपको याद रख लेना। मछली घर कई बार पूछा गया। नरेश मेहता, बन पाखी सुनो, बोलने दो चीड़ को, बोलने दो चीड़ को, मेरा समर्पित एकांत, है ना, चैत्या उत्सवा संशय की एक रात, है ना, नरेश मेहता, महाप्रस्थान, प्रवाद पर्व, सबरी आख्या, प्रार्थना पुरुष। इनमें से सबसे ज्यादा जो पूछी गई, बोलने दो चीड़ को, ये भी पूछी गई, है ना। और दोस्तों संशय की रात कई बार इनकी रचना पूछी गई, और बन पाखी सुनो, ये रचना भी नरेश मेहता की कई बार पूछी गई। ठीक है, इसको आपको याद रख लेना है, इसको दोस्तों उत्तर करना है।
ठीक है, अब यहाँ पर देखो गिरजा कुमार माथुर, मंजीर, नाश और निर्माण, धूप के धान, शिलापंख चमकीले, है ना दोस्तों, इनको आपको बताना है कि गिरजा कुमार की रचनाएं मान, मानी जाती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपको बताना है उत्तर क्या हुआ। प्रश्न क्रमांक 27, और इनमें से कौन सी रचना धर्मवीर भारती की नहीं है? तो आपने पढ़ा था अंधा युग आपकी रचना है, ठीक है, ठंडा लोहा आपकी रचना है, ये भी आपको याद रख लेना है, और दोस्तों कनुप्रिया ये भी आपकी रचना है, लेकिन हरी घास पर क्षण भर ये रचना नहीं है। बोले सर ये धर्मवीर भारती की नहीं, ये तो अज्ञेय की रचना है। किसकी है? अज्ञेय की रचना है। अज्ञेय आपका ये हरी घास पर क्षण भर, ठंडा लोहा, अंधा योग, कनुप्रिया, सात गीत वर्ष, ये सारी की सारी जो रचना है ये धर्मवीर भारती की मानी जाती है। जबकि भग्नदूत, चिंता, हरी घास पर क्षणवीर, है ना, बाबरा अहेरी, इत्तलम, इंद्रधनुष रौंदे हुए थे, ठीक है, ये सारी की सारी जो रचना है दोस्तों, आंगन के पार द्वार, ठीक है, कितनी नाव में कितनी बार, ये सभी रचनाएं, सागर मुद्रा, ठीक है, ये पूछी जाती हैं और ये अज्ञेय जी की हैं। सच्चिदानंद, है ना, हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय। अगला क्वेश्चन आपके लिए है कि उन्नीस सौ इक्यानवे प्रकाशित दूसरा शतक तार सप्तक में कौन सी कवित्री शामिल थी? कौन सी कवित्री शामिल थी? अमृता भारती, कीर्ति चौधरी, शकुंतला माथुर या फिर सुमन राजे। प्रश्न क्रमांक 28, इक्यावन प्रकाशित दूसरा सप्तक में कौन सी कवित्री शामिल थी, ये आपको बताना है। ये आपका राइट आंसर हो जाएगा शकुंतला माथुर, यानी कि सी नंबर, सी आपका बिल्कुल सही है। ठीक है, दूसरे सप्तक से संबंधित थी। अपन ने पढ़ा था हरि भवानी शकुन करे, शकुन से क्या बना था? शकुंतला माथुर। और ये किस सप्तक से थी? दूसरे तार, तार सप्तक से थी। ठीक है, तो आपका सी नंबर सही है। उन्नीस सौ इक्यावन प्रकाशित दूसरा सप्तक के संपादक अज्ञेय हैं, है ना। सप्तक के अंतर्गत सात कवियों को शामिल किया गया और दूसरे सप्तक में संकलित कवि हैं शमशेर बहादुर सिंह, भवानी प्रसाद मिश्र, शकुंतला माथुर, हरिनारायण व्यास, नरेश मेहता, धर्मवीर भारती, ये मानी जाती हैं। और रघुवीर सहाय की कृतियों का प्रकाशन, कृतियों का प्रकाशन वर्ष के अनुसार सही अनुक्रम बताना है। तो दोस्तों ये अपन यहाँ पर एक चीज इनको देख लेते हैं, इनको पढ़ लेते हैं रघुवीर सहाय के बारे में। इनको यहाँ पर सीधा सीधा पढ़ेंगे कि रघुवीर सहाय की रचना का यथाक्रम देखें तो सीढ़ियों पर धूप में, आत्महत्या के विरुद्ध, हंसो हंसो जल्दी हंसो, लोग भूल गए हैं, कुछ पते कुछ चिट्ठियां, एक समय था। अब दोस्तों आपको पता होगा कि रघुवीर सहाय की ये रचना सबसे ज्यादा पूछी जाती है, आत्महत्या के विरुद्ध रघुवीर सहाय, है ना। फिर यहां पर पूछी जाती है, ठीक है, ये आपसे पूछा जाता है कि हंसो हंसो, जल्दी हंसो, लोग भूल गए हैं, कुछ पते कुछ चिट्ठियाँ, एक समय था। ठीक है तो इनको दोस्तों आपसे पूछी जाती है कि रचनाएँ किसकी हैं, ये रघुवीर सहाय की रचना है। वो प्रश्न है, घोर अहमनिष्ठ व्यक्तिवाद किस काव्यधारा की प्रवृत्ति है? घोर अहमनिष्ठ, बताइए। चार विकल्प हैं। घोर अहमनिष्ठ आपको बताना है कि घोर अहमनिष्ठ व्यक्तिवाद किस काव्यधारा की विशेषता है। दो सेकंड आपको दिए जाते हैं, देखते हैं सबसे पहले आंसर कौन बताता है। बताइए। बढ़िया प्रश्न है दोस्तों आपके लिए, और इसी प्रकार से नौ बजे अपनी ये कक्षा चलती है और हम दोस्तों इसमें पढ़ते हैं बढ़िया तरीके से। तो बताइए, घोर अहमनिष्ठ व्यक्तिवाद किस काव्यधारा की प्रवृत्ति मानी जाती है? छायावाद की, या फिर दोस्तों प्रयोगवाद की, या फिर प्रगतिवाद की? कमेंट आपको लिखना है और यहां पर आपका जो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा क्या? प्रयोगवाद। घोर अहमनिष्ठ व्यक्तिवाद प्रयोगवाद की विशेषता है, यानी सी आपका बिल्कुल सही है। आदर्श के स्थान पर यथार्थ में निहित व्यंग और विद्रूप को प्रयोगवाद अधिक प्रकट करता है, इसको याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन, यहां पर कुछ रचनाएं दी हैं, इन रचनाओं को आपको सुमेलित करना है। करिए, सुमेलित करना है। इत्यालम के रचनाकार कौन है? ठंडा लोहा किसकी रचना है? गीत फरोज के रचनाकार कौन है? और संशय की एक रात ये किसकी रचना है? तो आपको चयन करना है कि रचनाएं कौन कौन सी हैं और दोस्तों ये किसकी रचना है, इसके लेखक कौन है, ये भी आपको बताना है। तो चयन करिए कौन सी रचना है, इत्तलम, ठंडा लोहा, जल्दी से बताइए। चार विकल्प आपको कूट भी दिए हैं दोस्तों, और इस कूट के माध्यम से ही आपको चयन करना है कि सही उत्तर आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा। तो आपने चयन किया है विकल्प नंबर काय को, डी को। इत्तलम आप दोस्तों आपको पता है कि जो इत्तलम के रचनाकार है वो कौन है, अज्ञेय। ठंडा लोहा किसकी रचना है, धर्मवीर भारती की। गीत फरोज के रचनाकार कौन है, नरेश मेहता। संशय की एक रात ये नरेश मेहता की रचना है। तो इत्तलम के रचनाकार कौन है, अज्ञेय जी। ठंडा लोहा किसकी रचना है, तो धर्मवीर भारती। गीत फरोज के रचनाकार कौन है, भवानी प्रसाद मिश्र। संशय की एक रात नरेश मेहता। इन रचनाओं को आपको याद करना है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आपको दिया जाता है, अंधेरे में कविता किसने लिखी? अंधेरे में कविता किसने लिखी? एक अप्रैल से दोस्तों मॉडल पेपर लॉन्च होने वाले हैं। मॉडल पेपर आपके लिए टीजीटी पीजीटी के लिए model paper model paper launch होने वाला है। तो जिन भी साथियों को मॉडल पेपर दोस्तों मॉडल पेपर में एडमिशन लेना है वो मॉडल पेपर में ले सकते हैं। ठीक है, अब आपको चयन करना अंधेरे में कविता किसने लिखी है, मुक्तिबोध ने, नागार्जुन, त्रिलोचन या फिर धूमिल। बोले सर अंधेरे में क्या हो जाती है, अपन ने पढ़ा है कि आपको अंधेरे में अगर बंद कर दिया जाए दो तीन दिन, तो बोले सर ऐसा मत कर लेना, नहीं तो क्या हो जाएगी? मुक्ति हो जाएगी, मुक्ति, है ना। तो यहाँ पर आपका बिल्कुल सही है मुक्ति बोध, यानी कि आपका जो ए नंबर है वो बिल्कुल राइट आंसर है। अंधेरे में मुक्तिबोध, अंधेरे में कविता मुक्तिबोध द्वारा लिखी गई और इस कविता में आधुनिक जीवन के जादुई अनुभवों की अभिव्यक्ति है। ब्रह्म राक्षस भी इसी प्रकार की कविता है। चांद का मोह टेढ़ा, भूरी भूरी खागदूल, ये मुक्तिबोध की काव्य कृतियां मानी जाती है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, कुआनो नदी काव्य संग्रह की रचनाकार कौन है? कुआनो नदी, कुआनो नदी, और मैंने कई बार आपको बताया है कुआं और नदी, कुआं और नदी का क्या करना है? बोले सर कुआं का नदी, कुआं और नदी का क्या करना है? सर्वे करना है, सर्वे, ठीक है। तो कुआनो नदी काव्य संग्रह के रचनाकार, प्रश्न क्रमांक आपका 33 है और 33 में आपका जो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा कि कुआनो नदी काव्य संग्रह के जो रचनाकार हैं वो रचनाकार है सर्वेश्वर दयाल सक्सेना। सर्वेश्वर दयाल सक्सेना, यानी कि आपका उत्तर चला जाएगा डी की तरफ। कुआं और नदी का क्या करना है? कुआं और नदी का हमें करना है सर्वे, तो सर्वेश्वर दयाल सक्सेना और उत्तर हो जाता है विकल्प नंबर डी। डी नंबर आपका बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन हमें पढ़ना है दोस्तों, यहां पर आते हैं कुआनो नदी के बारे में हम देखते हैं कि कुआनो नदी के रचनाकार तो सर्वेश्वर दयाल सक्सेना है, है ना, ये भी आपको पता है। तो ये याद रख लेना दोस्तों, बांस का पुल, एक सूनी नाव, जंगल का दर्द, संसद से सड़क तक, है ना, ये धूमिल की प्रसिद्ध रचनाएं मानी जाती हैं। चक्रव्यूह, आत्मजयी, आमने सामने कुंवर नारायण की रचना मानी जाती हैं। तो यहां पर आपको प्रयोगवादी कवियों की रचनाएं किस सप्तक में संग्रहित हुई? प्रयोगवादी, प्रयोगवादी कवियों की रचनाएं बताना है किस सप्तक में संग्रहित हुई। ऐसा अगर क्वेश्चन आपसे पूछा जाए तो आपको ये चीज याद रखनी है कि जो प्रयोगवादी कवियों की रचनाएं हैं ये किस सप्तक में हुई, तो वो हुई तार सप्तक में। तार सप्तक यानी कि आपका एक नंबर बिल्कुल सही है, ठीक है। प्रयोगवादी कवियों की रचना तार सप्तक में संग्रहित हुई। हिंदी में प्रयोगवाद का प्रारंभ 1943 ईस्वी में अज्ञेय द्वारा संपादित तार सप्तक के प्रकाशन से माना जाता है, है ना। तार सप्तक के कवि कौन थे दोस्तों? नैमी मुक्त भारत की प्रभागिरी राम की आज्ञा से, तो नैमी से बनेगा नैमी चंद्र जैन, है ना। गजानन माधव मुक्ति बोध, भारत भूषण अग्रवाल, गिरजा कुमार माथुर, अज्ञेय, रामविलास शर्मा, प्रभाकर माचवे प्रयोगवादी कविता में प्रयोग करने में ये विश्वास करते थे। तो इसको याद रख लेना दोस्तों, ये पे माने जाते हैं तार सप्तक के कवि, ठीक है। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रगीत में भला कौन वह भारत भाग्य विधाता है, फटा सुतन्ना पहने जिसका गुण हर चरना गाता है। 35, 35 में आपको चयन करना है, ये 35 का आंसर क्या हो जाएगा? 35 में आपने चयन किया कि ये जो पंक्तियां हैं, इन पंक्तियों के जो रचनाकार हैं वो रचनाकार कौन है। प्रश्न क्रमांक 35 और 35 में आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा रघुवीर सहाय। कौन है? रघुवीर सहाय। राष्ट्रगीत में भला बह, भला कौन वह भाग्य विधाता है, और फटा सुतन्ना पहने जिसका गुण हर चरना गाता है। ये रघुवीर सहाय, यानी कि आपका एक नंबर जो है वो बिल्कुल सही है। ये नंबर आपका राइट आंसर है। उपर्युक्त पंक्तियों के रचनाकार रघुवीर सहाय जी है। रघुवीर सहाय, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना, केदारनाथ सिंह है ना? दोस्तों इनको याद रखेंगे। अगला यहां पर हम देखते हैं दोस्तों, आपको यहां पर सुमेलित करना है। अरि ओ करुणा प्रभामय, धूप के धान, खुशबू के शिलालेख, चांद का मोह टेढ़ा। बताइए चांद का मोह टेढ़ा ये रचना किसकी है? खुशबू के शिलालेख की रचना किसकी है? और दोस्तों आपको बताना अरि ओ करुणा प्रभामय ये रचना किसकी है। चार विकल्प हैं, चार में से आपको चयन करना है और राइट आंसर आपको पता है क्या हो जाएगा। अरि ओ करुणा प्रभामय ये रचना ये तो दोस्तों किसकी है? ये अज्ञेय जी की है ना, अज्ञेय जी की, यानी कि आपका दोस्तों नंबर जो हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा? बोले सर धूप के धान, धूप के धान गिरजा कुमार माथुर। धूप में धान गिर जाती है, धूप में धान गिर जाती है तो धूप के धान या धूप में धान तो गिरजा, तो गिरजा कुमार माथुर। खुशबू के शिलालेख, खुशबू के शिलालेख के रचनाकार कौन है? तो बोले भवानी प्रसाद मिश्र है ना। और चांद का मोह टेढ़ा मुक्तिबोध, यानी कि आपका उत्तर चला जाता है दोस्तों डी की तरफ। डी नंबर आपका बिल्कुल सही है। यहां पर हम देखते हैं उपरोक्त कृतियां प्रयोगवादी कवियों की हैं। अरि ओ करुणा प्रभामय सच्चिदानंद हीरानंद बादशाह अज्ञेय की है ना। उनकी अन्य काव्य कृतियां हरी घास पर छड़वर, ठीक है, और आंगन के पार द्वार, कितनी नाव में कितनी बार, सागर मुद्रा, महावृक्ष के नीचे, क्योंकि मैं उसे जानता हूं, बावरा हेरी, इंद्रधनुष रौंदे हुए थे, खुशबू के शिलालेख भवानी प्रसाद मिश्र की रचना है। उनकी अन्य काव्य कृतियां दोस्तों और भी अपन पढ़ेंगे, ठीक है। अब दोस्तों यहां पर अगला जो क्वेश्चन है उसके बारे में पढ़ते हैं, उसके बारे में यहां पर पढ़ते हैं दोस्तों। ये, ये आ जाते हैं संवेदनात्मक ज्ञान और ज्ञानात्मक संवेदन सूत्र के प्रयोक्ता हैं तो कौन है बताइए। संवेदनात्मक ज्ञान और ज्ञानात्मक संवेदन सूत्र के प्रयोक्ता कौन है? रमेश कुंतल मेघ, विजय देव नारायण शाही, गजानन माधव मुक्तिबोध या फिर मनोहर श्याम जोशी। 37 का आंसर। हाँ हाँ बी है, बी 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 बिल्कुल। डी बता दिया क्या मैंने?
हाँ ये बी नंबर है, बी नंबर, बी नंबर सही है इसका, बिल्कुल सही, बी नंबर सही है, है ना। अरियो करुणा प्रभामय, धूप के धान, खुशबू के शिलालेख, मुक्तिबोध, वेरी गुड, बी नंबर सही है, है ना। यहां पर देखते हैं आगे वाला क्वेश्चन, इसको देखते हैं, वेरी गुड। यहां पर आ जाते हैं संवेदनात्मक ज्ञान और ज्ञानात्मक संवेदन सूत्र के प्रयोक्ता है तो कौन है। 37 का आंसर चयन करना है और 37 का आंसर आपको बताना है। यहां पर संवेदनात्मक ज्ञान और ज्ञानात्मक संवेदन सूत्र के जो प्रयोक्ता माने जाते हैं वो कौन माने जाते हैं, तो उत्तर क्या हो जाएगा 37, और 37 का आंसर आपको बताना है, उत्तर क्या हो जाएगा, उत्तर बताइए। उत्तर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। यहां पर आपका उत्तर है विजय देव नारायण शाही, यानी कि बी नंबर, ठीक है। बी नंबर आपको, बी नंबर बिल्कुल सही हो जाएगा, विजय देव नारायण शाही आपका राइट आंसर है। प्रिया जयंत जी बी नंबर बिल्कुल सही है। यहां पर देखो संवेदनात्मक ज्ञान तथा ज्ञानात्मक संवेदन सूत्र के प्रयोक्ता गजानन माधव मुक्तिबोध हैं, इसको याद रख लेना, ठीक है। अंधेरे में क्या हो जाएगी मुक्ति, ब्रह्म राक्षस, है ना, ये मुक्तिबोध की रचना है। चांद का मोह टेढ़ा, ये भी आपको याद रख लेना। और दोस्तों अगला आपके लिए क्वेश्चन दे दी, दे दिया गया कि रूपांबरा किसकी रचना है, यानी कि रूपांबरा के लेखक कौन है। रूपांबरा बताना है, इसके रचनाकार कौन है। ये चार विकल्प है, अज्ञेय है ना, दूसरा है मुक्तिबोध, तीसरा है नेमीचंद्र जैन और चौथा है भारत भूषण अग्रवाल। चौथा विकल्प आपका भारत भूषण अग्रवाल है। बताइए उत्तर क्या है। 38 का आंसर आपको चयन करना है, 38 का उत्तर आपको बताना है। रूपांबरा के रचनाकार कौन है। रूपांबरा एक क्लास रोज 9 बजे चलती है, है ना, इसके पहले एक 8 बजे क्लास भी आती है दोस्तों। और रूपांबरा किसकी रचना है ये आपको बताना है। तो 38 में आपका उत्तर चला जाता है अज्ञेय की तरफ। अज्ञेय यानी कि आपका ए नंबर जो है वो बिल्कुल सही है। रूपांबरा किसकी रचना है? अज्ञेय की। ए नंबर राइट आंसर। अंधा युग के लेखक कौन है? अंधा युग के लेखक कौन है? अंधा युग मैंने कई बार आपको बताया है अंधा युग के बारे में कि दोस्तों अंधा है युग किसके बिना, किसके बिना अंधा है युग, बताइए। 39 का आंसर आप बताएंगे। और दूसरों यहां पर अपन ने देखा कि रूपांबरा अज्ञेय जी की रचना मानी जाती है, है ना। और यहां पर आपने देखा आंगन के पार द्वार, इत्तलम और भग्नदूत, ये भी रचनाएं किसकी हैं? ये भी अज्ञेय की हैं। लेकिन आपसे पूछा गया है, ओक्षम पूछा गया साहब कि अंधा युग के लेखक कौन है? आपने बताया सर धर्म के बिना अंधा है युग। धर्म के बिना अंधा है युग, यानी बी नंबर आपका बिल्कुल सही है। जिन भी साथियों को एडमिशन लेना है, जूनियर टेट वाले हों या फिर टीजीटी पीजीटी वाले हों, वो एडमिशन ले सकते हैं अभी मात्र ग्यारह सौ रुपए में, ठीक है। ग्यारह सौ में आप एडमिशन ले सकते हैं। अंधा युग धर्मवीर भारती की रचना है। यह एक गीति नाट्य है जो महाभारत के अंतिम दिन के चित्र को प्रस्तुत करता है, है ना। कभी बड़े ही कौशल के साथ उस काल की घटनाओं को आज की मानसिकता से जोड़ा है। वो धर्मवीर भारती की रचनाओं की अगर बात करें तो ठंडा लोहा, सात गीत वर्ष, कनुप्रिया, सपना अभी भी, है ना, इनको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि गिरजा कुमार माथुर की कृति नहीं है तो कौन सी नहीं है? नाश और निर्माण, धूप के धान, पृथ्वी कल्प, बताइए। हाँ, जूनियर टेट के लिए है रिंकी यादव जी, बिल्कुल। कौन गिरजा कुमार माथुर की कृति नहीं है जूनियर टेट हिंदी के लिए? गिरजा कुमार माथुर की कृति नहीं है तो कौन सी नहीं है? चार विकल्प हैं, एक विकल्प आपको नहीं दिख रहा तो नीचे विकल्प दिया है चांद का मोह टेढ़ा, नीचे विकल्प दिया है चांद का मोह टेढ़ा, है ना। तो आपको इतना तो पता है कि सर गिरजा कुमार माथुर की नाश और निर्माण है, पृथ्वी कल्प है, धूप के धान भी है, लेकिन चांद के मोह टेढ़ा, चांद का मोह टेढ़ा, ये जो रचना है ये रचना गिरजा कुमार माथुर की नहीं है, यानी कि उत्तर आपका डी की तरफ चला जाता है। डी नंबर चांद का मोह टेढ़ा आपका बिल्कुल सही हो जाता है, ठीक है। अब यहां पर आते हैं अगले प्रश्न की ओर, यहां पर देखते हैं मंजीर, नाश और निर्माण, धूप के धान, शिलापंख चमकीले, छाया मत छूना, है ना, भीतरी नदी की यात्रा। दोस्तों ये सारी रचनाएं गिरजा कुमार की मानी जाती हैं। अगला क्वेश्चन है, नरेश मेहता को ज्ञानपीठ पुरस्कार किस रचना पर मिला था? बताइए। 41 ज्ञानपीठ पुरस्कार नरेश मेहता की यहां पर बात हो रही है, तो उत्तर बताइए, उत्तर क्या हो रहा है? नरेश मेहता को ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला तो किस रचना के लिए मिला? नरेश मेहता की बात हो रही है और आपका उत्तर भी फटाक से आना चाहिए कि सर नरेश मेहता की अगर आप बात करोगे तो नरेश मेहता को जो मिला था ज्ञानपीठ पुरस्कार, वो मिला था संपूर्ण रचना कर्म के लिए। किसे मिला था जल्दी से बताइए? संपूर्ण रचना कर्म के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार मिल गया था। किसको ये ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था दोस्तों? नरेश मेहता को। नरेश मेहता यानी कि आपका जो बी नंबर है ये संपूर्ण रचना कर्म आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। संपूर्ण रचना कर्म नरेश मेहता उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में नरेश मेहता को ज्ञानपीठ पुरस्कार उनके संपूर्ण रचना कर्म के लिए दिया गया, ना कि किसी रचना विशेष के लिए, ठीक है। इनकी प्रमुख कृतियां बन पाखी सुनो, प्रार्थना पुरुष, महाप्रस्थान बोलने दो चीड़ को, देखना एक दिन, है ना, ये सभी माने जाते हैं। अगला क्वेश्चन, किस ग्रंथ के लेखक रामविलास शर्मा नहीं है? किस ग्रंथ के लेखक रामविलास शर्मा नहीं है, ये आप बताइए। बिल्कुल उन्नीस सौ बयासी के बाद संपूर्ण साहित्य में ये मिल रहा था, केवल हिंदी में चार रचनाओं के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला, ठीक है। और किस ग्रंथ के लेखक रामविलास शर्मा नहीं है, नहीं है बताना है दोस्तों। आपको पता है कि रामविलास शर्मा ये प्रगतिवादी, मार्क्सवादी, मार्क्सवादी आलोचक माने जाते हैं। रामविलास शर्मा का नाम आता मार्क्सवादी आलोचकों में, और रामविलास शर्मा नहीं है तो दोस्तों रामविलास शर्मा किस ग्रंथ के लेखक नहीं है, तो चार विकल्प हैं। और आपको पता है कि सर कविता के नए प्रतिमान, कविता के नए प्रतिमान ये रचना किसकी है? कविता के नए प्रतिमान ये दोस्तों किसकी है? नामवर सिंह की। नामवर सिंह की मानी जाती है रचना कविता के नए प्रतिमान और नई कविता के प्रतिमान, है ना, तो ये लक्ष्मी कांत वर्मा की मानी जाती है। लेकिन दोस्तों भाषा और समाज रामविलास शर्मा, नई कविता और अस्तित्ववाद के रचनाकार रामविलास शर्मा, भारत में अंग्रेजी राज और मार्क्सवाद के रचनाकार रामविलास शर्मा, लेकिन कविता के नए प्रतिमान ये नामवर सिंह की रचना है, इनको याद रखेंगे, है ना। कविता के नए प्रतिमान नामवर सिंह, कविता के नए प्रतिमान नामक दोस्तों ग्रंथ के लेखक डॉक्टर नामवर सिंह हैं। एक क्वेश्चन भी नामवर सिंह का कई बार आया है, है ना। अगला क्वेश्चन यहाँ पे, कौन सा काव्य संग्रह अज्ञेय का नहीं है? कौन सा काव्य संग्रह अज्ञेय का नहीं है? हरी घास पर क्षण भर, अरि ओ करुणा प्रभामय, सीढ़ियों पर धूप में, या फिर आंगन के पार द्वार। चयन करिए, काव्य संग्रह अज्ञेय का कौन सा नहीं है। अब दोस्तों आपको पता है सर, हरी घास पर क्षण भर ये तो है, अरि ओ करुणा प्रभामय ये भी है, आंगन के पार द्वार ये भी रचना इन्हीं की है दोस्तों। लेकिन सीढ़ियों पर धूप में ये किसकी रचना है? बोले सर ये तो रघुवीर सहाय की है। किसकी है? रघुवीर सहाय की मानी जाती है सीढ़ियों पर धूप में, और उत्तर चला जाता है विकल्प नंबर सी। सी आपका बिल्कुल सही हो जाता है। नई कविता सीढ़ियों पर धूप रघुवीर सहाय का काव्य संग्रह है। रघुवीर सहाय की अन्य काव्य संग्रह आत्महत्या के विरुद्ध, हंसो हंसो जल्दी हंसो, लोग भूल गए हैं, हरी घास पर क्षण भर, है ना, ये सारी की सारी रचनाएं मानी जाती हैं, इनको याद रखना। अगला क्वेश्चन है, तार सप्तक में कौन सा कवि सम्मिलित नहीं है? तार सप्तक में कौन सा कवि सम्मिलित नहीं है? भारत भूषण अग्रवाल नहीं है, है ना, या फिर मुक्तिबोध नहीं है, नेमीचंद्र जैन नहीं है, या रघुवीर सहाय नहीं है। अब दोस्तों ऐसा अगर क्वेश्चन पूछा जाता है तो अपन ने कई बार पढ़ा है कि सर तार सप्तक की अगर बात होगी तो तार सप्तक में कौन कौन से आते हैं, है ना? तार सप्तक से ही प्रयोगवाद का प्रयोग दोस्तों क्या मानी जाती है, शुरुआत मानी जाती है। 1943 से शुरुआत मानी जाती है। और तार सप्तक में मैंने आपको कई बार बताया है, नैमी मुक्त भारत की प्रभागिरी राम की आज्ञा से। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर चला जाता है, तार सप्तक के कवि नहीं है, यानी कि आपका डी रघुवीर सहाय। रघुवीर सहाय नहीं है। और आपको पता है हरि भवानी शकुन करे, शेर नरे रघु धर्म करे। तो रघुवीर सहाय किसके हैं? बोले सर ये द्वितीय तार सप्तक के माने जाते हैं। इनको याद रखेंगे, तार सप्तक का प्रकाशन सच्चिदानंद हीरानंद बादशाह अज्ञेय द्वारा 1943 ईस्वी में किया गया और हिंदी प्रयोगवादी काव्यधारा का प्रारंभ इसी संग्रह से होता है। ठीक है, तार सप्तक में मुक्तिबोध, रामविलास शर्मा, नेमीचंद्र जैन, गिरजा कुमार माथुर, भारत भूषण अग्रवाल, प्रभाकर माचवे अज्ञेय की इनकी रचनाएं हैं दोस्तों। 1943 में तार सप्तक का प्रकाशन हुआ और कुल मिला के चार तार सप्तक प्रकाशित हुए, 1943, उन्नीस सौ उनसठ, है ना, उन्नीस सौ इक्यावन और उन्नीस सौ दोस्तों उन्यासी। ये चार तार सप्तक प्रकाशित हुए थे, इनको याद रख लेना। 45 का आंसर आपको चयन करना है, 45 का राइट आंसर। हरी घास पर क्षण भर शीर्षक काव्य संकलन के रचयिता कौन माने जाते हैं? हरी घास पर क्षण भर शीर्षक काव्य संकलन के रचयिता कौन माने जाते हैं? दिनकर, निराला, अज्ञेय या फिर इनमें से कोई नहीं। यानी कि 45 का आंसर हरी घास पर क्षण भर शीर्षक काव्य संकलन के रचयिता आपको चयन करना है। और एक क्वेश्चन तो लगभग सभी लोगों को पता है, है ना, आंसर आपका चला जाता है हरी घास पर क्षण भर शीर्षक के जो काव्य संकलन के रचनाकार हैं वो कौन है? अज्ञेय। अज्ञेय यानी कि सी नंबर, हरी घास पर क्षण भर काव्य संकलन के रचयिता अज्ञेय हैं। 1943 ईस्वी में तार सप्तक का प्रकाशन अज्ञेय के संपादन में हुआ और इनकी अन्य प्रमुख रचनाएं हैं चिंता, इत्तलम, भग्नदूत अज्ञेय की, सागर मुद्रा, आंगन के पार द्वार, है ना, कितनी नाव में कितनी बार, महावृक्ष के नीचे, ये सभी अज्ञेय की रचनाएं मानी जाती हैं। अगला क्वेश्चन है कि किस लंबी कविता के रचयिता मुक्तिबोध हैं? लंबी कविता के रचयिता आपको बताना है कि मुक्तिबोध हैं। पैसोला की ध्वनि बताइए, उत्तर बताना है आपको। पैसोला की प्रतिध्वनि, अंधेरे में, राम की शक्ति पूजा या फिर असाध्य वीणा। लंबी कविता के रचयिता दोस्तों मुक्तिबोध हैं। कौन सी लंबी कविता है जिसके रचयिता हैं बताइए। सभी को क्वेश्चन आपको बताना है, है ना, उत्तर आपका सही क्या हो जाएगा। यही क्वेश्चन पूछे गए हैं, है ना, पढ़ते जाइए।
और किस लंबी कविता के रचयिता माने जाते हैं? तो अंधेरे में, अंधेरे में यानी कि आपका जो बी नंबर है, बी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। गजानन माधव मुक्तिबोध द्वारा अंधेरे में नामक शीर्षक से अंधेरे में नामक कविता, लंबी कविता लिखी। और मुक्तिबोध की अन्य रचनाएं दोस्तों ब्रह्म राक्षस, ब्रह्म राक्षस आपको याद रख लेना है ना, लकड़ी का रावण, चांद का मोह टेढ़ा, भूरी भूरी खाकदूल, ये सभी मुक्तिबोध की रचनाएं हैं, ठीक है, ये मुक्तिबोध की हैं। अगला क्वेश्चन आपके लिए गया कि कौन सी रचना पौराणिक कथा पर आधारित है। बढ़िया प्रश्न है, बताइए अब पौराणिक कथा पर आधारित है ये रचना कौन सी है, बताइए आंसर क्या हो जाएगा, है ना। सभी का आंसर बताना है आपको, कौन सी रचना पौराणिक कथा पर आधारित नहीं है, बताइए। सरल क्वेश्चन है, बढ़िया सरल क्वेश्चन, आसान क्वेश्चन है। कौन सी रचना पौराणिक कथा पर आधारित नहीं है? महाप्रस्थान, अमन, उर्वशी या फिर कनुप्रिया। क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर? कौन सी रचना है जो पौराणिक कथा पर आधारित नहीं मानी जाती? ये उत्तर आपको बताना है। और बहुत सारे लोगों ने उत्तर बताया है कि सर कुछ लोग बी बता रहे हैं, कुछ लोग सी बता रहे हैं और कुछ लोग बता रहे हैं डी, है ना। लेकिन उत्तर इसका सही क्या है? उत्तर आपने बताया है कि सर अमन का राग, अमन का राग ये पौराणिक कथा पर आधारित नहीं है, ये पौराणिक कथा पर आधारित रचना नहीं मानी जाती। और डी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाता है। जिन्होंने डी बताया अमन का राग बिल्कुल सही आंसर है। डी आपने बिल्कुल सही बताया, अमन का राग शमशेर बहादुर सिंह की एक लंबी कविता है, जबकि महाप्रस्थान नरेश मेहता की है, है ना। उर्वशी दिनकर की रचना है, है ना। दोस्तों याद रख लेना, कनुप्रिया कानों को प्रिय लगती है जो, है ना, वो है कौन? धर्मवीर भारती। धर्म कानों को प्रिय लगता है, इसका आंसर धर्मवीर भारती हो जाएगा, ठीक है। अगला है दोस्तों, द्विवेदी युग नामकरण किसके नाम पर किया गया है? प्रश्न क्रमांक 48, 48 का आंसर द्विवेदी युग नामकरण किसके नाम पर किया गया, ये उत्तर बताना है। उत्तर बताना है प्रिया जयंत जी, द्विवेदी युग नामकरण किसके नाम के आधार पर किया गया? 48 का आंसर आपको बताना है। क्या बोल रहे हैं, ठीक है। तो द्विवेदी युग नामकरण किसके नाम के आधार पर किया गया? उत्तर चला जाता है महावीर प्रसाद द्विवेदी। महावीर प्रसाद द्विवेदी यानी कि आपका राइट आंसर बी नंबर बिल्कुल सही है, ठीक है। बिल्कुल सभी लोग लाइक जरूर कर देना, है ना, लाइक वीडियो को जरूर करें। महावीर प्रसाद द्विवेदी बी नंबर आपका सही है। महावीर प्रसाद द्विवेदी गरिमा पंडित, है ना, गरिमा मंडित व्यक्तित्व के धनी थे, है ना। और हिंदी साहित्य के द्वितीय युग का द्विवेदी युग नामकरण आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी के गरिमा मंडित व्यक्तित्व के केंद्र पर रखकर किया गया था दोस्तों, है ना, द्विवेदी युग। और अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि सहस रहस्य पुरुष का बिंब, रहस्य पुरुष का बिंब रहस्य पुरुष का बिंब मुक्तिबोध की किस कविता में नहीं है? कौन सी कविता में नहीं है मेरे सहचर मित्र?
अंधेरे में इस चौड़े ऊंचे टीले पर, या फिर मुझे पुकारती हुई पुकार, ये सभी लोगों को बताना है। रहस्य पुरुष का बिंब मुक्तिबोध की कविता में नहीं है तो कौन सी कविता में नहीं है, ये आपको कमेंट में लिखना है। और जिन भी साथियों को दोस्तों एडमिशन लेना है तो वो जल्दी एडमिशन ले सकते हैं। और दोस्तों अपनी जो तैयारी है वो बहुत ही कंटिन्यू और दोस्तों क्या कर सकते हैं, क्रमबद्ध कर सकते हैं, ट्रिक से पढ़ सकते हैं, है ना। रहस्य पुरुष का बिंब मुक्तिबोध की किस कविता में नहीं है? उत्तर चला जाता है अंधेरे में, उत्तर चला जाता है अंधेरे में, और बी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाता है, अंधेरे में आपका राइट आंसर। प्रयोगवाद एवं नई कविता के प्रमुख कवि गजानन माधव मुक्तिबोध की कविता अंधेरे में। रहस्य पुरुष का बिंब नहीं है, अंधेरे में कविता का प्रथम प्रकाशन आशंका के दीप अंधेरे में नाम से हुआ था दोस्तों, आशंका के दीप अंधेरे में इस नाम से हुआ था। फिर अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन बताना है कि दोस्तों यहां पर बताना है प्रयोगवाद की जन्मदात्री पत्रिका कौन सी है, बताइए। इसका उत्तर आपके सामने है, आपको उत्तर भी चयन करना है। प्रयोगवाद की जन्मदात्री पत्रिका कौन सी है ये आपको बताना है। प्रयोगवाद की जन्मदात्री पत्रिका कौन सी है बताइए। चार विकल्प हैं, उत्तर भी आपके सामने है और उत्तर भी आपको ही बताना है। पचास का आंसर बताना है, बताइए सभी लोग कौन कौन सही बताते हैं वो बता रहे हैं, देख रहे हैं कौन कौन से सही बता रहे हैं, देखकर भी सही बता रहे हैं कि नहीं बता रहे। वेरी गुड, बहुत सारे साथियों ने जो उत्तर बताया है दोस्तों कि सर ये जो तार सप्तक थी ये पत्रिका नहीं थी। ये तार सप्तक क्या थी? ये पत्रिका नहीं थी। सभी लोगों ने देखा, बोले उत्तर तो दिख गया, उत्तर दिख गया और सभी लोगों ने लगा दिया तार सप्तक। लेकिन ये उत्तर गलत है। ये उत्तर क्या है? गलत है। ये तार सप्तक पत्रिका नहीं थी, ये तो क्या था? काव्य संग्रह था। ये तार सप्तक क्या था? ये दोस्तों काव्य संग्रह है, ये पत्रिका नहीं थी, ठीक है, इसको याद रख लेना। पत्रिका जो थी वो प्रतीक पत्रिका थी। प्रतीक पत्रिका से दोस्तों माना जाता है, है ना। ये आपको याद रख लेना कि प्रयोगवाद की जन्मदात्री पत्रिका जो मानी जाती है वो प्रतीक पत्रिका है, इसको याद रख लेना। बी नंबर आपका यहाँ पर बिल्कुल सही है। ये तार सप्तक क्या नहीं थी? पत्रिका नहीं थी, ये तो क्या था? काव्य संग्रह था, ठीक है। तो उत्तर आपका क्या है? विकल्प नंबर बी, बी नंबर आपका सही है, है ना। रचना की दृष्टि से निम्नलिखित कविताओं का सही अनुक्रम, सही अनुक्रम आपको बताना है। अंधेरे में असाध्य वीणा, है ना, ये बताना है। तार सप्तक से प्रयोगवाद का दोस्तों प्रारंभ जरूर माना जाता है, लेकिन पत्रिका पूछा तो पत्रिका प्रतीक सही होगा, है ना। तार सप्तक से प्रयोगवाद का प्रारंभ माना जाता है, लेकिन दोस्तों पत्रिका तो आपका प्रतीक, ठीक है। रचना की दृष्टि से निम्नलिखित कविताओं का सही अनुक्रम बताइए। सही अनुक्रम आपको बताना है और यहाँ पर रचना की दृष्टि से निम्नलिखित कविताओं का सही अनुक्रम आपको बताना था और यहाँ पर याद रखते हैं सरोज स्मृति, असाध्य वीणा, अंधेरे में और पटकथा। पटकथा यानी कि आपका जो सी नंबर है वो बिल्कुल सही है। सरोज स्मृति, असाध्य वीणा, अंधेरे में और पटकथा आपका बिल्कुल सही है सी नंबर, ठीक है। सरोज स्मृति 1935 सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, है ना। असाध्य वीणा सच्चिदानंद हीरानंद 1961, अंधेरे में मुक्तिबोध ये भी याद रख लेना, और पटकथा ये धूमिल की, ठीक है। निराला कृत सरोज स्मृति को हिंदी का सर्वश्रेष्ठ दोस्तों प्रथम शोक गीत माना जाता है, है ना। आप उत्तर देख भी लेते हो लेकिन अपने विवेक से उत्तर लगाया करो, हो सकता है कि गलत हो, है ना, ठीक है। तो अपने विवेक से उत्तर लगाया करो। बोले सर उत्तर तो दिख गया था, आपने दिख गया तो वो ही लगा दिया। बोले सर आप तो दिखा ही रहे हो और प्रश्न भी पूछ रहे हो। एक तरफ से बहुत सारे लोगों ने लगाया, लेकिन जिनने पढ़ा था, जिनको मैंने पढ़ाया था, उनको पता था कि सर तार सप्तक था एक काव्य संग्रह और प्रतीक थी क्या, पत्रिका, है ना, ये आपको पता था। तो ये आपको याद रख लेना। विद्वानों ने प्रतीक पत्रिका से माना है दोस्तों, क्योंकि तार सप्तक पत्रिका नहीं थी। अगर क्वेश्चन पूछा जाता कि प्रयोगवाद का प्रारंभ माना जाता है तो तार सप्तक से, है ना, तार सप्तक से माना जाता है। 1943 में तार सप्तक का प्रकाशन हुआ, 1943 से तार सप्तक का प्रारंभ, प्रयोगवाद का प्रारंभ हुआ। पत्रिका पूछा तो प्रतीक पत्रिका, ठीक है। यहां पर निम्न में से कौन सी रचना सर्वेश्वर दयाल सक्सेना की नहीं है? नहीं है पूछी तो आत्महत्या के विरुद्ध, आत्महत्या के विरुद्ध ये सर्वेश्वर दयाल सक्सेना की नहीं है, है ना, ये तो रघुवीर सहाय की रचना है, इसको याद रख लेना है। सर्वेश्वर दयाल सक्सेना की काव्य कृतियों की अगर बात करें तो काठ की घंटियां, बांस का पुल, एक सूनी नाव, गर्म हवाएं, कुआनो नदी, ये सभी मानी जाती हैं दोस्तों। जंगल का दर्द, खूंटियों पर टंगे लोग, ये सभी रचनाएं हैं किसकी? सर्वेश्वर दयाल सक्सेना की, इसको याद रखेंगे। रघुवीर सहाय की रचनाओं पर बात करें तो सीढ़ियों पर धूप में रघुवीर सहाय, आत्महत्या के विरुद्ध कौन है? रघुवीर सहाय, है ना। हंसो हंसो जल्दी हंसो, ठीक है, लोग भूल गए हैं, और दोस्तों लोग भूल गए हैं, और कुछ पते कुछ चिट्ठियां, है ना, ये सभी दोस्तों रघुवीर सहाय की रचनाएं हैं। इनको उत्तर आपको बताना है। तो ये आंसर क्या हो जाएगा? साखी किसका संकलन है? साखी किसका संकलन है, ये आपको चयन करना, बताइए। साखी बताना है कि किसका संकलन है। और दोस्तों आपने एक पढ़ा होगा मछली घर में, मछली घर में, है ना, मछली घर एक रचना पढ़ी होगी, साखी भी आपने रचना पढ़ी होगी, ये रचनाएं किसकी हैं बताइए, है ना। बोले सर ये साखी जो रचना है, ये साखी के जो रचनाकार हैं विजय देव नारायण शाही। अब दोस्तों इनकी रचनाओं की अगर बात करें विजय देव नारायण शाही की, तो साखी इनकी रचना है, पूछी गई है साखी। मछली घर भी इनकी रचना है, ये भी पूछी गई कई बार। संवाद तुमसे, ये भी कई बार पूछी गई। तो साखी, मछली घर, संवाद तुमसे, ये रचनाएं दोस्तों किसकी हैं? विजय देव नारायण शाही की, ठीक है। हरिनारायण व्यास की मृग और तृष्णा, त्रिकोण पर सूर्योदय, बरगद के चिकने पत्ते, ये हरिनारायण व्यास की रचनाएं मानी जाती हैं, ठीक है। तो यहां पर आपसे पूछा गया साखी किसकी रचना है, आपने बता दिया विजय देव नारायण शाही, जो बिल्कुल सही आंसर था। अगले क्वेश्चन की ओर हम यहां पर बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन यहां पर आता है दोस्तों, आपसे यहां पर पूछा जाएगा, ये शमशेर बहादुर की भी रचनाएं पढ़ना है आपको, है ना। कुछ और कविताएं, कुछ कविताएं चुका भी नहीं हूं मैं, है ना, इतने अपने पास, ये सभी दोस्तों काल तुमसे होड़ है मेरी, काल तुमसे सुकून की तलाश, ये सारी रचनाएं हैं शमशेर बहादुर सिंह। शमशेर बहादुर सिंह के बारे में आपको पता है, बोले सर इन्हें कवियों का कवि कहा जाता है, है ना। शमशेर बहादुर को क्या कहा जाता है? कवियों का कवि। आत्मजयी किसकी रचना है? चयन करिए, आत्मजयी के रचनाकार कौन है, ये आपको बताना है। सभी लोग वीडियो लाइक करके दोस्तों अपने मित्रों तक शेयर जरूर करें, और जिन भी साथियों को एडमिशन लेना है वो बिल्कुल भी देरी ना करें, अपनी तैयारी को व्यवस्थित करें। दोस्तों अगर आप व्यवस्थित तैयारी कर रहे हैं तो बहुत अच्छी तैयारी करिए, मैं बता रहा हूं, नहीं तो तैयारी बिल्कुल बंद कर दीजिए। तैयारी करनी है तो बहुत अच्छी, जिसमें आपको लगे कि हम हंड्रेड परसेंट तैयारी के दे रहे हैं, ठीक है, तब आपका सिलेक्शन निश्चित होगा, है ना। और आत्मजयी किसकी रचना है? उत्तर है कुंवर नारायण की। किसकी है? कुंवर नारायण की। आत्मजयी की रचनाकार कुंवर नारायण है। साय में धूप दुष्यंत कुमार, कनुप्रिया धर्मवीर भारती, संशय की एक रात नरेश मेहता। ये रचनाएं पूछी जाती हैं दोस्तों, है ना। आत्मजयी कुंवर नारायण का प्रबंध काव्य है, ये भी आपको याद रख लेना। और आत्मजयी के रचनाकार कौन है? कुंवर नारायण। साय में धूप के रचनाकार कौन है? दुष्यंत कुमार, कनुप्रिया धर्मवीर भारती, संशय की एक रात नरेश मेहता। इनको याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन आपको यहां पर दिया गया कि तोड़ने ही होंगे मठ और गढ़ सब किसकी पंक्ति है? तोड़ने ही होंगे मठ गढ़ सब, ये किसकी पंक्ति है? ये पंक्ति आपको बताना है। 55 का आंसर आपको चयन करना है और आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा कि सर तोड़ने ही होंगे मठ गढ़ सब, ये जो पंक्ति है ये पंक्ति है मुक्ति बोध की। किसकी पंक्ति है? मुक्ति बोध की। और डी नंबर आपका बिल्कुल सही है, ठीक है। लाइक जरूर करें सभी लोग, बिल्कुल सही बात है, लाइक तो किया करें सभी लोग। तोड़ने ही होंगे मठगढ़ सब, ये मुक्तिबोध की। राष्ट्रगीत में भला कौन वह भारत भाग विधाता, रघुवीर सहाय, है ना। फटा सुतन्ना पहने जिसका गुर हर चरना गाता है, कई दिनों तक चूल्हा रोया, चक्की रही उदास, ये नागार्जुन, ठीक है। अशब्द अशब्द अधरों का सुना भास, मैं कभी हूं पाया है प्रकाश, ये निराला की पंक्ति है, निराला की भी याद रखनी है। और साथियों, जिन भी साथियों ने ऐप को डाउनलोड नहीं किया अभी तक, वो Self Study Classes का ऐप जरूर डाउनलोड करें। काव्य संग्रहों का काल क्रमानुसार सही अनुक्रम रेखांकित करना है, तो सही अनुक्रम रेखांकित करिए। भग्नदूत, मंजीर, चांद का मुंह टेढ़ा, ये सही अनुक्रम आपको बताना है। बताइए अगर आप पर सही अनुक्रम बनता है, काल क्रमानुसार सही अनुक्रम क्या होगा? भग्नदूत, मंजीर, चांद का मोह टेढ़ा, या फिर उत्तर हो जाएगा। बताइए। प्रश्न क्रमांक यहां पर आपका 56 है और 56 में आपका राइट आंसर चला जाता है, उत्तर चला जाता है दोस्तों ये भग्नदूत, मंजीर, चांद का मोह टेढ़ा और साखी, यानी कि एक नंबर। ऐसे कैसे याद रखोगे? बोले सर भग्नदूत अज्ञेय, मंजीर गिरजा कुमार माथुर है ना, चांद का मोह टेढ़ा मुक्तिबोध और साखी उन्नीस सौ तिरासी विजय देव नारायण शाही, ये याद रखना है, ठीक है। भग्नदूत के रचनाकार कौन है? तो आपको बताना अज्ञेय। मंजीर के रचनाकार कौन है? गिरजा कुमार माथुर। चांद का मोह टेढ़ा ये किसकी रचना है? मुक्तिबोध। साखी के रचनाकार कौन है? विजय देव नारायण शाही। ये सारी रचनाएं आपको याद रखनी है। फिर यहां पर आते हैं, अगला क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सी रचना कुंवर नारायण की है? कुंवर नारायण की कौन सी रचना है बताइए। चार विकल्प हैं, पथिक, बादशाह के बहाने, मगध या फिर पहाड़ पर लालटेन। कौन सी रचना कुंवर नारायण की है? यानी कि 57, 57 का आपको चयन करना है, कौन सी रचना कुंवर नारायण की है ये आपको बताना है। और कुंवर नारायण जो है दोस्तों इनकी रचना है कौन सी? विजय बाज श्रवा के बहाने। बाज श्रवा के बहाने यानी बी नंबर बाज श्रवा के बहाने आपका बिल्कुल सही है, ये कुंवर नारायण की कृति है। पथिक के रचनाकार रामनरेश त्रिपाठी हैं, मगध के रचनाकार श्रीकांत वर्मा हैं, पहाड़ पर लालटेन ये मंगलेश डबराल की रचना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कुआनो नदी के रचनाकार कौन है? 58 का आंसर आपको चयन करना है। चार विकल्प है हमारे सामने। कुआनो नदी मैंने आपको कई बार बताया है, कुआं और नदी का क्या करना है? सर्वे करना है, तो उत्तर क्या हो जाएगा? कुआनो नदी के रचनाकार कौन है बताइए। चार विकल्प, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना, रघुवीर सहाय, श्रीकांत वर्मा या फिर नरेश मेहता। और कुआं और नदी का क्या करना है हमें? सर्वे करना है। और उत्तर चला जाता, बोले सर सर्वे करना, तो सर्वेश्वर दयाल सक्सेना, सक्सेना यानी कि ए नंबर आपका बिल्कुल सही है। सर्वेश्वर दयाल सक्सेना की कृतियां काठ की घंटियां, बांस का पुल, एक सूनी नाव, गर्म हवाएं, कुआनो नदी, है ना, जंगल का दर्द, खूंटियों पर टंगे लोग, ये माने जाते हैं। सीढ़ियों पर धूप में, है ना, आत्महत्या के विरुद्ध, हंसो हंसो जल्दी हंसो, लोग भूल गए हैं, कुछ पते कुछ चिट्ठियां, एक समय था, ये रघुवीर सहाय की कृतियां हैं। ठीक है, नरेश मेहता की कृतियां बन पाखी सुनो, बोलने दो चीड़ को, मेरा समर्पित एकांत, चेत्या, चेत्या याद रख लेना है, उत्सवा, ठीक है, संशय की एक रात, महाप्रस्थान और दोस्तों प्रभात पर्व सबरी। श्रीकांत वर्मा की रचनाओं की बात आती है तो दिनारंभ, माया दर्पण, है ना, जलसाघर और मगध, ये मगध कई बार पूछी गई रचना है श्रीकांत वर्मा की, इसको याद रखेंगे। माया दर्पण कई बार पूछी गई रचना है श्रीकांत वर्मा की, इसको भी हमें याद रखना है। कौन सी रचना शमशेर बहादुर सिंह की है, ये आपको बताना है। बताइए कौन सी रचना शमशेर बहादुर सिंह की है। बहुत बढ़िया क्वेश्चन याद है तो बढ़िया है, रिवीजन हो जाएगा, है ना। और कौन सी रचना शमशेर बहादुर सिंह की है, 59, बताइए 59 का आंसर शमशेर बहादुर का आपको आंसर बताना है। पीली छतरी वाली लड़की, पीली रात, पीली आंधी या फिर एक पीली शाम। कौन सी रचना शमशेर बहादुर सिंह की है, ये क्वेश्चन आपको बताना है। और 59 में आपका बिल्कुल सही आंसर है शमशेर बहादुर। शमशेर बहादुर बोले सर शेर तो पीला रहता है, है ना, तो इनकी पीली शाम, ऐसा भी क्वेश्चन आता है दोस्तों कि पीली शाम के रचनाकार कौन है, तो शमशेर बहादुर, है ना। और पीली छतरी वाली लड़की उदय प्रकाश, ठीक है, यहां पर देखो पीली छतरी वाली लड़की उदय प्रकाश जी की कहानी संग्रह है, है ना। और पीली आंधी के रचनाकार कौन है, प्रभा खेतान। एक पीली शाम के रचनाकार कौन है, तो शमशेर बहादुर। इनको आपको याद रखना है, ठीक है, ये याद रख लेना है। ये सभी हो जाएंगे कि पीली छतरी वाली लड़की उदय प्रकाश, कहानी संग्रह, है ना, पीली आंधी प्रभा खेतान, बोले सर खेतन में पीली आंधी आती है, है ना, और एक पीली शाम शमशेर बहादुर, इनको याद रख लेना है। इन्हीं में तो इतना कंफ्यूजन होता है इन्हीं क्वेश्चनों में कि आप 100 में से 10-15 तो आप गलत करके ही आ जाते हो, है ना। क्या करोगे भैया, ये बताइए कि निम्न में से कौन सा काव्य संग्रह शमशेर बहादुर सिंह का नहीं है। बताइए कौन सा काव्य संग्रह शमशेर बहादुर सिंह का नहीं है। कुछ कविताएं, कुछ और कविताएं, आज अभी आंखों से, काल तुमसे, होड़ है मेरी, शमशेर बहादुर सिंह सिंह की रचनाएं नहीं है, ये आपको बताना। 60 का आंसर आपको चयन करना है।
और आपने बिल्कुल सही आंसर चयन किया है कि सर शमशेर बहादुर को तो कवियों का कवि कहा जाता है, लेकिन इनकी रचनाओं में कुछ कविताएं इनकी रचना है, कुछ और कविताएं इनकी रचना है, ठीक है। लेकिन दोस्तों आज सभी आंखों से ये रचना इनकी नहीं है, कुछ कविताएं कुछ और कविताएं चुका भी नहीं हूं मैं इतने अपने पास, उदिता अभिव्यक्ति का संघर्ष, बात बोलेगी काल तुमसे होड़ है मेरी, है ना। ये सारी रचनाएं दोस्तों किसकी हैं? ये रचनाएं हैं अपने शमशेर बहादुर की। इन रचनाओं को याद करना है, ठीक है, इसी प्रकार से बने रहना है। और सबसे पहले आपको बताना है, कहाँ जाऊं हर दिशा में मृत्यु से भी बहुत आगे की अपरिमित दूरियां हैं, कविता की ये पंक्तियां कुंवर नारायण की किस रचना से हैं? 61 का आंसर आपको बताना है। 61 का आंसर आपका क्या हो जाएगा बताइए। 61 में कहां जाऊं हर दिशा में मृत्यु से भी आगे, मृत्यु से भी बहुत आगे की अपरिमित दूरियां हैं, कविता की ये पंक्तियां कुंवर नारायण की किस रचना से हैं? चक्रव्यूह से, अपने सामने, आत्मजयी या फिर परिवेश हम तुम। चार विकल्प हैं। 61 का आंसर आपको बताना है। और कहां जाऊं हर दिशा में मृत्यु से भी बहुत आगे, है ना, की अपरिमित दूरियां हैं, कविता की ये जो पंक्तियां मानी जाएंगी ये पंक्तियां हैं आत्मजयी, है ना। आत्मजयी दोस्तों आपको पता है कि ये जो रचना है, ये जो रचना मानी जाती है आत्मजयी, इसके रचनाकार कौन है? कुंवर नारायण। कुंवर नारायण है। और सी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। कहां जाऊं हर दिशा में मृत्यु से भी बहुत आगे की अपरिमित दूरियां हैं, यह पंक्तियां कुंवर नारायण की रचना आत्मजयी रचना से ली गई। कुंवर नारायण की रचना चक्रव्यूह, परिवेश, हम तुम, आत्मजयी, अपने सामने, कोई दूसरा नहीं, इन दिनों, बाज सिरवा के बहाने, ये सारी की सारी रचनाएं किसकी मानी जाती हैं दोस्तों? ये रचनाएं मानी जाती हैं किसकी? कुंवर नारायण की, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, अज्ञेय की रचना है, तो अज्ञेय की रचना कौन सी है? 62 का आंसर कुरुक्षेत्र, हुंकार, हरी घास पर क्षण भर या फिर पवन दूत, यानी कि आपका 62 का आंसर आपको बताना है। 62 में आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? अज्ञेय की रचना बताना है कौन सी है अज्ञेय की। अज्ञेय की रचना कौन सी है? सच्चिदानंद, हीरानंद, वात्स्यायन, अज्ञेय। चार विकल्प आपके सामने, अज्ञेय की रचना को आपको चयन करना है। और आपने बिल्कुल सही बताया कि सर कुरुक्षेत्र, ओंकार, ये सारी रचनाएं तो आपको पता है, ये रचनाएं दिनकर जी की हैं, लेकिन हरी घास पर क्षणभर की अगर बात की जाए तो ये रचना किसकी मानी जाती है? ये रचना है अज्ञेय जी की, ठीक है। प्रश्नगत विकल्पों में हरी घास पर क्षण भर अज्ञेय जी की रचना है। इनकी अन्य रचनाएं हैं बाबरा अहेरी, इंद्रधनुष रौंदे हुए, इंद्रधनुष रौंदे हुए, अरियो करुणा प्रभामय, आंगन के पार द्वार, ये सारी रचना मानी जाती है। बाकी कुरुक्षेत्र, होंकार, ये रामधारी सिंह दिनकर की रचना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपको बताना यहां पर कि उड़ गया गरजता यंत्र गरुण, बन बिंदु शून्य में पिघल गया पर सांप, ये पंक्तियाँ अज्ञेय की किस कविता से हैं, ये बताइए। चार विकल्प हैं, 63 का आंसर है उड़ गया गरजता यंत्र गरुण, बन बिंदु शून्य में पिघल गया पर सांप, इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर 63 में ये पंक्तियाँ आपको बताना है कि अज्ञेय की किस कविता से है। पहचान, सांप, हरी घास पर क्षण भर, या फिर हवाई अड्डे पर विदा, हवाई अड्डे पर विदा, ये पंक्तियाँ आपसे पूछी गई। उड़ गया गरजता यंत्र गरुण, बन बिंदु शून्य में पिघल गया पर सांप, ये जो पंक्तियाँ हैं दोस्तों, ये पंक्तियाँ हवाई अड्डे पर विदा, हवाई अड्डे पर विदा से ली गई। ये दोस्तों इनकी कविता से उड़ गया गरजता मंत्र गरण, बन बिंदु शून्य में विधा गया पर सांप, है ना। इनको आपको याद रख लेना है दोस्तों। ये पंक्ति इनकी मानी जाएगी, ये पंक्ति किसकी मानी जाएगी, है ना, इनको याद रखना है। और दोस्तों प्रयुक्त पंक्तियाँ प्रयोगवादी कवि अज्ञेय की हवाई अड्डे पर विदा नामक कविता से हैं। अज्ञेय प्रयोगवाद के प्रवर्तक तथा समस्त सप्तकों के संपादक थे। अज्ञेय को प्रयोगवाद तथा नई कविता का सलाह का पुरुष कहा गया, ये आपको याद रख लेना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है ठंडा लोहा। ठंडा लोहा कविता संग्रह की रचनाकार कौन है? ठंडा लोहा आपको बताना है, ठंडा लोहा के रचनाकार कौन है? सभी लोग आंसर बताएँगे दोस्तों। उत्तर क्या हो जाएगा? ठंडा लोहा के जो रचनाकार हैं वो रचनाकार कौन माने जाते हैं, इसका उत्तर आपको बताना है, बताइए जल्दी से। ये सही आंसर आपको बताना है। ठंडा लोहा के रचनाकार कौन है? ठंडा लोहा आपसे पूछा जाएगा दोस्तों, और ठंडा लोहा के जो रचनाकार माने जाते हैं वो माने जाते हैं धर्मवीर भारती। बोले धर्म की शरण में लोहा भी क्या हो जाता है? ठंडा हो जाता है, लोहा भी ठंडा हो जाता है, यानी कि आपका उत्तर चला जाता है विकल्प नंबर एक की तरफ। ठंडा लोहा काव्य संग्रह के रचनाकार धर्मवीर भारती हैं। धर्मवीर भारती मूलतः प्रेम के कवि हैं। इनकी अन्य प्रमुख रचनाएँ ठंडा लोहा, अंधा योग, कनुप्रिया, सात गीत वर्ष और देशांतर, ये मानी जाती हैं। इनको अपन को याद रख लेना है, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा यहाँ पर। अगला क्वेश्चन बताना है, भारत भूषण अग्रवाल के काव्य संग्रह, काव्य संग्रह छवि के बंधन, जाते रहो मुक्ति मार्गों पर अब प्रस्तुत मन, कागज के फूल, एक उठा हुआ हाथ उतना वह सूरज है, ये सभी माने जाते हैं। बाकी गिरजा कुमार माथुर की अगर बात करेंगे तो इनके काव्य संग्रह मंजीर, नाश और निर्माण, धूप के धान, शिलापंख चमकीले, छाया मत छूना, ये रचना इनकी मानी जाती हैं। सर्वेश्वर दयाल सक्सेना की बात करें दोस्तों तो सर्वेश्वर दयाल सक्सेना में काठ की घंटियाँ, बाँस का पुल, एक सूनी नाव, गर्म हवाएँ, कुआनो नदी, जंगल का दर्द, खूंटियों पर लोग, ये आपको याद रखना है। अब दोस्तों आपको सुमेलित करना है कृतियों को। आत्मजय की रचनाकार कौन है? खूंटियों पर टंगे लोग किसकी रचना है? मगध और पहाड़ पर लालटेन की रचनाकार कौन माने जाते हैं? तो आत्मजय के रचनाकार कौन है? जल्दी से चयन करें। ये विकल्प एक कूट आपको यहाँ पर दिए जाते हैं, ये चार कूट आपके सामने हैं, इसमें से आपको चयन करना है। तो आत्मजयी, खूंटियों पर टंगे लोग, मगध और पहाड़ पर लालटेन। तो इतना तो सभी लोगों को पता है कि सर आत्मजयी के रचनाकार हो जाएँगे कौन? कुंवर नारायण, है ना, कुंवर नारायण हो जाएँगे। खूंटियों पर टंगे लोगों का सर्वे करना तो सर्वेश्वर दयाल सक्सेना, मगध श्रीकांत वर्मा, पहाड़ पर लालटेन ये मंगलेश डबराल की है। यानी कि आपका सही उत्तर कौन सा होगा? आपने देखा सही उत्तर कौन सा है? विकल्प नंबर डी, डी नंबर आपका बिल्कुल सही है, ये वाला, ठीक है, डी नंबर। यहां पर देखो आत्मजयी के रचनाकार कौन है? तो कुंवर नारायण। आत्मजयी किसकी रचना है साथियों? कुंवर नारायण की, ठीक है। खूंटियों पर टंगे लोग के रचनाकार कौन है? सर्वेश्वर दयाल सक्सेना, ठीक है। मगध किसकी रचना है? श्रीकांत वर्मा की। पहाड़ पर लालटेन के रचनाकार कौन है? मंगलेश डबराल। और समर गाथा ये राजेश जोशी की रचना है, इसको आपको याद रखना है। अब यहां पर आते हैं प्रयोगवाद के प्रवर्तक के अनुसार प्रयोगवादी कवि का मुख्य तथ्य क्या था? मुख्य तथ्य बताना है क्या था दोस्तों? नए काव्य उपकरणों का प्रयोग। यहां पर थोड़ी सी है ना प्रयोगवाद के संबंध में विकल्प निहित सही तथ्य लागू होते हैं। तार सप्तक की भूमिका में अज्ञेय ने अपने समूह के कवियों को नई राहों का अन्वेषी कहा है। तो यहां पर नई राहों का अन्वेषी जो है दोस्तों प्रयोगवाद के प्रवर्तक के अनुसार प्रयोगवादी कवि का मुख्य तथ्य जो माना जाता है नई राहों का अन्वेषण, है ना। एक क्वेश्चन आता है दोस्तों कि तार सप्तक के कवियों को राहों का अन्वेषी किसने कहा है? तो दोस्तों किसने कहा है? अज्ञेय ने। थोड़ा सा यहां पर क्वेश्चन जो है ये अलग टाइप का है, तो आपको इतना याद रख लेना है कि नई राहों का अन्वेषण है ना, या राहों का अन्वेषी कवि कहा है दोस्तों प्रयोगवाद के कवियों को। तार सप्तक के कवियों को किसने कहा था? अज्ञेय ने, है ना, नई राहों का अन्वेषी। अब अगला क्वेश्चन खैर आपको बताना है कि कौन तार सप्तक का कवि नहीं है। 67 का आंसर, कौन तार सप्तक का कवि नहीं है? शमशीर बहादुर, गिरजा कुमार माथुर, मुक्तिबोध या फिर प्रभाकर माचवे। बताइए कौन तार सप्तक का कवि नहीं है?
तार सप्तक मतलब दोस्तों अपन समझते हैं कि वो तार सप्तक की बात हो रही है, प्रथम वाले तार सप्तक की बात हो रही है, ठीक है। तो प्रथम वाले जिसको दोस्तों प्रथम नहीं बोला जाता, केवल क्या बोला जाता है, तार सप्तक बोला जाता है। तो निम्न में से कौन तार सप्तक का कवि नहीं है, ये आपसे पूछा गया, तो नहीं है तो शमशेर बहादुर सिंह मुक्तिबोध हैं, गिरजा कुमार माथुर हैं, प्रभाकर माचबे हैं। बाकी आपका उत्तर ए नंबर बिल्कुल सही है, ए आपका सही हो जाएगा, ठीक है। अब थोड़ा सा बढ़ते हैं आगे, थोड़ा सा आगे आते हैं यहां पर कि शमशेर बहादुर सिंह तार सप्तक के कवि नहीं है। अज्ञेय द्वारा 1943 में नई कविता के प्रणयन हेतु सात कवियों का एक मंडल बनाकर तार सप्तक का संकलन एवं संपादन किया गया। तार सप्तक नई कविता का प्रस्थान बिंदु माना जाता है। तार सप्तक में दोस्तों निम्नलिखित सात कवि शामिल हैं, अज्ञेय, मुक्तिबोध, नेमीचंद्र जैन और भारत भूषण अग्रवाल, प्रभाकर माचबे, गिरजा कुमार माथुर और रामविलास शर्मा, ठीक है। अज्ञेय कौन से वाद के कवि हैं? प्रश्न क्रमांक 68। अज्ञेय कौन से वाद के कवि हैं? प्रगतिवाद के, प्रयोगवाद के, छायावाद के या फिर इनमें से कोई नहीं। अज्ञेय का पूछा गया है आपसे, बिल्कुल सरल क्वेश्चन आपसे पूछा गया, जल्दी से आपको उत्तर बताना है। बहुत बढ़िया प्रश्न है दोस्तों, अज्ञेय के बारे में पूछा गया और अज्ञेय के बारे में तो अपन पढ़ते हैं कि सर इन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार भी मिला था अज्ञेय जी को, है ना। इनकी रचनाएं भी हैं और इनकी रचनाओं में दोस्तों ये प्रयोगवाद के प्रवर्तक भी माने जाते हैं। कौन? अज्ञेय। तो अज्ञेय कौन से बात के कवि है? नॉर्मल और आसान क्वेश्चन अगर आपसे पूछा जाता है तो आपको नंबर लगाना है बी नंबर, प्रयोगवाद के, ठीक है। बी आपका बिल्कुल सही है। अज्ञेय प्रयोगवादी कवि हैं। प्रयोगवादी कवियों में तार सप्तक के सभी कवि आते हैं। तार सप्तक में संकलित कवियों के नाम इस तरह हैं: अज्ञेय, रामविलास शर्मा, मुक्तिबोध, प्रभाकर माचबे, नेमीचंद्र जैन, गिरजा कुमार माथुर एवं भारत भूषण अग्रवाल, ठीक है। इसको याद रखेंगे। चांद का मोह टेढ़ा के रचयिता कौन है? चांद का मोह टेढ़ा, नागार्जुन, मुक्तिबोध, धर्मवीर भारती या फिर धूमिल। चांद का मोह टेढ़ा ये किसकी रचना है? यानी कि आपको 69 का आंसर बताना है। चांद का मोह टेढ़ा के रचनाकार कौन माने जाते हैं ये आपको बताना है। और राइट आंसर है, बोले सर मुक्ति के बाद चांद का मोह टेढ़ा हो जाता है, मुक्ति के बाद, और उत्तर आपका चला जाता है विकल्प नंबर बी की तरफ। काय के बाद? मुक्ति के। तो चांद का मोह टेढ़ा ये रचना भी किसकी होगी? बोले सर ये रचना मुक्ति बोध की होगी, है ना। यानी बी नंबर आपका मुक्ति बोध बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चांद का मोह टेढ़ा के रचयिता मुक्ति बोध हैं। इसके अतिरिक्त भूरी भूरी खाकधूल, भूल गलती आदि मुक्तिबोध की ये प्रमुख काव्य कृतियां मानी जाती हैं। इनको आपको याद रखना है, ठीक है। अज्ञेय की असाध्य वीणा किस प्रकार की काव्य कृति है? अज्ञेय की असाध्य वीणा ये किस प्रकार की काव्य कृति है? प्रश्न क्रमांक सत्तर और सत्तर का उत्तर आपको बताना है। खंड काव्य, प्रबंध काव्य, महाकाव्य या फिर प्रलंब काव्य या न लंबी कविता। तो असाध्य वीणा दोस्तों किस प्रकार की काव्य है ये आपको बताना है। प्रश्न क्रमांक सत्तर, अज्ञेय की असाध्य वीणा। सबसे पहली बात तो ये आपको पता होनी चाहिए, अगर आपसे पूछा जाएगा कि असाध्य वीणा के रचनाकार कौन है तो आप बताओगे क्या? अज्ञेय। असाध्य वीणा की रचना अज्ञेय। और दोस्तों ये असाध्य वीणा इनकी लंबी कविता है। अगर कभी आपके ऑप्शन में प्रलंब काव्य आ जाए तो असाध्य वीणा प्रलंब काव्य यानी कि क्या होता है? लंबी कविता। लंबी कविता यानी डी नंबर आपका बिल्कुल सही है। अज्ञेय की असाध्य वीणा प्रलंब काव्य या लंबी कविता है। इसका मूल भाव अहम का विसर्जन है। इनकी अन्य कविताएं कलगी बाजरे की, सांप, नदी के दीप, हरी घास पर क्षण भर, जितना तुम्हारा सच, शब्द और सत्य, यह दीप अकेला आदि। अज्ञेय का पूरा नाम आपको बताना है। अज्ञेय का पूरा नाम क्या है? आसान क्वेश्चन सभी से आना चाहिए। सभी लोग एक बार वीडियो को लाइक जरूर कर देंगे। जिन भी साथियों को एडमिशन लेना है हिंदी साहित्य के कोर्स में, वो एडमिशन लेकर के अपनी पढ़ाई को कर सकते हैं दोस्तों, है ना, अपनी तैयारी को कर सकते हैं। अज्ञेय का पूरा नाम आपको बताना है तो लगभग सभी लोगों का सही उत्तर आएगा कि सर अज्ञेय के अगर पूरा नाम अगर पूछोगे तो अज्ञेय का पूरा नाम है सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय। अज्ञेय का क्या माने जाते हैं दोस्तों? अज्ञेय माने जाते हैं प्रयोगवाद के प्रवर्तक, है ना, प्रयोगवाद के प्रवर्तक, ये भी आपको पता है। अज्ञेय का पूरा नाम सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय। भग्नदूत किसकी रचना है? तो अज्ञेय की। चिंता काव्य किसका है? अज्ञेय का। बावरा अहेरी के रचनाकार कौन है? अज्ञेय। इंद्रधनुष भी अज्ञेय की रचना है। आंगन के पार द्वार के रचनाकार कौन है? तो आपका उत्तर हो जाएगा अज्ञेय। कितनी नाव में कितनी बार की रचनाकार कौन है? तो आपका उत्तर हो जाएगा अज्ञेय। सागर मुद्रा रचना किसकी है? अज्ञेय की। निम्न में से कौन सा कवि दूसरा सप्तक में सम्मिलित नहीं है? दूसरा सप्तक में कौन सम्मिलित नहीं है? भवानी प्रसाद मिश्र, शकुंत माथुर, मुक्तिबोध या फिर शमशेर बहादुर सिंह। दूसरे सप्तक में आपको बताना है कौन सम्मिलित नहीं है। 72 का आंसर, 72 का आंसर बताना है। और दूसरा सप्तक में कौन सम्मिलित नहीं है? तो अपन को पता है दोस्तों कि हरि भवानी शकुन करे, शेर नरे रघु धर्म करे। तो हरि भवानी तो है, भवानी है, है ना, शेर, शेर शमशेर बहादुर है, शकुंत माथुर है, है ना, लेकिन ये मुक्ति बोध नहीं है। मुक्ति बोध तो क्या है, है ना, नैमी मुक्त भारत की प्रभागिरी राम की आज्ञा से। तो मुक्ति बोध तो बोले सर तार सप्तक के कवि हैं, ये तो तार सप्तक के कवि हैं, ये द्वितीय तार सप्तक के कवि नहीं है, यानी कि आपका उत्तर चला जाता है डी की तरफ। डी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाता है, इसको याद रखेंगे, ठीक है, डी नंबर राइट आंसर। अब यहां पर आते हैं, दूसरा तार सप्तक उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में अज्ञेय के संपादन में प्रकाशित हुआ।
इस दूसरे तार सप्तक में निम्नलिखित सात कवियों की रचनाओं को संकलित किया गया। सबसे पहले भवानी प्रसाद मिश्र, शकुंतला माथुर, है ना, ये शकुंतला माथुर दोस्तों ये तीसरे दूसरे तार सप्तक से संबंधित थी। ये क्वेश्चन भी कई बार आया है। हरिनारायण व्यास, शमशेर बहादुर सिंह, नरेश मेहता, रघुवीर सहाय, है ना, धर्मवीर भारती, गजानन माधव मुक्तिबोध। इससे पूर्व 1943 में अज्ञेय के ही संपादन में निकले प्रथम तार सप्तक में सम्मिलित सात कवि नेमीचंद्र जैन, है ना। तार सप्तक में कौन कौन से थे? नेमीचंद्र जैन, गजानन माधव मुक्तिबोध, भारत भूषण अग्रवाल, प्रभाकर माचवे, गिरजा कुमार माथुर, रामविलास शर्मा और अज्ञेय। ये आपको याद रखना। अज्ञेय की रचना है तो कौन सी है? अज्ञेय की रचना कौन सी है? कुरुक्षेत्र, हुंकार, हरी घास पर क्षण भर और पवनदूत, यानी कि 73, 73 का आंसर बताइए। अज्ञेय की रचना कौन सी है? अज्ञेय की रचना अपन को बताना है और अज्ञेय की जो रचना है दोस्तों वो रचना है हरी घास पर क्षण भर। हरी घास पर क्षण भर, यानी कि आपका जो बी नंबर है वो बी नंबर आपका बिल्कुल सही है। हरी घास पर क्षण भर ये रचना किसकी है? तो ये अज्ञेय की है, अज्ञेय जी की। हरी घास पर क्षण भर, बाबरा हेरी, आंगन के पार द्वार, हरि यो करुणा प्रभामय, कितनी नाव में कितनी बार, सागर मुद्रा, क्योंकि मैं उसे जानता हूं, असाध्य बीणा, चिंता तथा इत्तलम, ये प्रयोगवादी कवि अज्ञेय की रचनाएं हैं। कुरुक्षेत्र तथा हुंकार रामधारी सिंह दिनकर की और पवनदीप धोई की रचना है, इसको याद रखेंगे, ठीक है। अब यहां पर आपसे पूछा जाता है कुआनो नदी कविता संग्रह है के कवि कौन है? कुआनो नदी, कुआनो नदी और कुआं और नदी का क्या करना है अपन को? कुआं और नदी का क्या करना है जल्दी से बताइए। कुआं और नदी के बारे में आपको बताना है कि कुआं और नदी का क्या करना है। प्रश्न क्रमांक 75 और आपसे पूछा भी गया कि कुआनो नदी के रचनाकार कौन है, ये आपसे पूछा गया, तो जल्दी से आपका उत्तर भी आना चाहिए। उत्तर क्या हो जाएगा बताइए? कुआनो नदी इसके कविता संग्रह ये किसका है, ये आपको चयन करना है और आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाता है सर्वेश्वर दयाल सक्सेना। सर्वेश्वर दयाल सक्सेना यानी कि आपका डी नंबर। कुआं और नदी का क्या करना है? बोले सर कुआं और नदी का करना है सर्वे, सर्वे यानी डी नंबर, ठीक है। कुआनो नदी ये याद रख लेना, खूंटियों पर टंगे लोग सर्वेश्वर दयाल सक्सेना, जंगल का दर्द सर्वेश्वर दयाल सक्सेना की रचना है, ठीक है। और दोस्तों एक सूनी नाव, एक सूनी नाव भी इन्हीं की है, एक सूनी नाव ये आपको पता है, कितनी नाव में कितनी बार, ये अज्ञेय की रचना है।
कितनी नाव में कितनी बार अज्ञेय की रचना है, लेकिन एक सूनी नाव के रचनाकार कौन है? एक सूनी नाव के रचनाकार हैं दोस्तों कौन? एक सूनी नाव, एक सूनी नाव के रचनाकार माने जाते हैं सर्वेश्वर दयाल सक्सेना। गर्म हवाएं, काठ की घंटियां, बांस का पुल, इनको याद रखेंगे, है ना। कवि सर्वेश्वर दयाल सक्सेना के द्वारा लिखी गई ये काव्य कृतियां मानी जाती हैं। बाकी हरी घास पर क्षणभर, आंगन के पार द्वार, अरियो करुणा प्रभामय, कितनी नाव में कितनी बार, सागर मुद्रा और असाध्य वीणा इत्तिलम, ये सारी रचनाएं मानी जाती हैं दोस्तों किसकी? अज्ञेय जी की, ठीक है। अब यहां पर हम बात करेंगे अगले क्वेश्चन की कि मिट्टी की बारात, मिट्टी की बारात दोस्तों त्रिलोचन की भी रचना है और शिवमंगल सिंह सुमन की भी रचना है, इसमें भी आपको कंफ्यूज नहीं होना। तार सप्तक में कौन कवि शामिल नहीं है? तार सप्तक में कौन कवि शामिल नहीं था ये बताना है। प्रभाकर माचबे, नेमीचंद्र जैन, भारत भूषण अग्रवाल, रामधारी सिंह दिनकर। बताइए तार सप्तक में कौन कवि शामिल नहीं था? प्रभाकर माचबे। तार सप्तक में बताना है तो तार सप्तक में एक क्वेश्चन आता ही है, इसलिए तार सप्तक को मैंने ट्रिक से भी आपको बताया है ऐप में, है ना, ट्रिक से पूरा आपको समझाया है। तार सप्तक में कौन कवि शामिल नहीं था? उत्तर हो जाएगा रामधारी सिंह दिनकर, यानी कि डी नंबर आपका बिल्कुल सही है। तार सप्तक में शामिल नहीं थे रामधारी सिंह दिनकर। तार सप्तक का प्रकाशन सच्चिदानंद हीरानंद बादशाह अज्ञेय के संपादन में 1943 में हुआ, है ना। ये याद रख लेना। सात कवियों की रचनाओं को सम्मिलित किया गया, नेमीचंद्र जैन, मुक्तिबोध, भारत भूषण अग्रवाल, प्रभाकर माचबे, गिरजा कुमार माथुर, रामविलास शर्मा, अज्ञेय, इनको याद रखेंगे। और उन्नीस सौ इक्यावन में दूसरे सप्तक तथा उनसठ में तीसरे सप्तक का प्रकाशन किया गया, ये भी आपको याद रख लेना। और अगला क्वेश्चन है, आत्महत्या के विरुद्ध कविता संकलन के कवि कौन है? बताइए। छिहत्तर का आंसर, आत्महत्या के विरुद्ध कविता संकलन के रचनाकार कौन है, कवि कौन है? ये आंसर आपको 76। और आत्महत्या के विरुद्ध, बोले सर आत्महत्या के विरुद्ध सहाय करो, सहाय, बोले रघुवीर सहाय करते हैं आत्महत्या के विरुद्ध, आत्महत्या के विरुद्ध सहाय करते हैं कौन? रघुवीर। तो रघुवीर सहाय यानी कि सी नंबर आपका बिल्कुल सही है, है ना। ये आपको याद करना, रघुवीर सहाय की रचना आत्महत्या के विरुद्ध ये कई बार पूछी भी गई है और पूछी भी जाएगी, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर यहां पर आते हैं। अज्ञेय के संपादन में उन्नीस सौ इक्यावन में प्रकाशित दूसरे सप्तक के प्रमुख कवि रघुवीर सहाय की प्रतिनिधि रचनाएं आत्महत्या के विरुद्ध, हंसो हंसो जल्दी हंसो, लोग भूल गए हैं, सीढ़ियों पर धूप में, है ना, सीढ़ियों पर धूप में भी इन्हीं की रचना है। लोग भूल गए हैं, ये भी रघुवीर सहाय की है। हंसो हंसो जल्दी हंसो, ये भी रघुवीर सहाय की है। और दोस्तों यहाँ पर बात करें, खूंटियों में टंगे लोग, सोया हुआ जल, कुआनो नदी, एक सूनी नाव, ये सर्वेश्वर दयाल सक्सेना की रचनाएं मानी जाती हैं, ठीक है। भूल गलती कविता के कवि कौन है? भूल गलती कविता के कवि आपको बताना है, नागार्जुन, केदारनाथ अग्रवाल, त्रिलोचन या फिर मुक्तिबोध, यानी कि 76। भूल गलती कविता के कवि कौन माने जाते हैं, ये उत्तर आपको बताना है। और 77 का आंसर, 77 में भूल गलती कविता के कवि कौन है, उत्तर चला जाता है मुक्तिबोध, उत्तर चला जाता है मुक्तिबोध, यानी कि आपका उत्तर है डी नंबर, मुक्तिबोध आपका सही आंसर है। भूल गलती, ब्रह्म राक्षस, है ना, चांद का मोह टेढ़ा, अंधेरे में, अंधेरे में भी दोस्तों मुक्तिबोध की, है ना, भूरी भूरी खागदूल, गजानन माधव मुक्तिबोध की ये काव्य रचनाएं मानी जाती हैं, है ना। युगधारा, सतरंगे पंखों वाली, प्यासी पथराई आंखें, भस्मांकुर, तुमने कहा था, ये नागार्जुन की दोस्तों रचनाएं मानी जाती हैं, ठीक है। बाकी आपको पता है नींद के बादल, नींद के बादल किसकी रचना है? नींद के बादल तो सभी लोगों को पता ही है कि सर नींद के बादल की अगर बात करोगे तो ये केदारनाथ अग्रवाल की रचना है। केदारनाथ अग्रवाल, फूल नहीं रंग बोलते हैं, आग का आईना, अपूर्वा, समय समय पर, है ना, ये केदारनाथ अग्रवाल की है, ठीक है। मिट्टी की बारात और मैं उस जनपद का कवि हूं, ये त्रिलोचन की रचनाएं हैं, ये भी आपको पता है, ठीक है। अब ये बताना है आपको कनुप्रिया के लेखक हैं तो कौन है? कनुप्रिया के लेखक आपको चयन करना है। जिन भी साथियों ने ऐप डाउनलोड नहीं किया वो Self Study Classes का ऐप जरूर डाउनलोड कर लें, ठीक है। आपको ऐप डाउनलोड कर लेना है, हिंदी साहित्य का अध्ययन निरंतर जारी रखना है, है ना। और दोस्तों रंग कम और दोस्तों क्या करना है, साहित्य की होली ज्यादा खेलना है, ठीक है। तो कनुप्रिया के लेखक कौन है? कनुप्रिया के जो लेखक माने जाते हैं वो कौन है? धर्मवीर भारती। कनुप्रिया बोले सर धर्म तो कानों को प्रिय लगता है, कि धर्म कानों को प्रिय, तो कनुप्रिया, अंधा योग, ठंडा लोहा, सात गीत वर्ष आदि धर्मवीर भारती की काव्य कृतियां हैं। गुनाहों का देवता, सूरज का सातवां घोड़ा, है ना, ये दोस्तों इनकी रचनाएं मानी जाती हैं। गुल, गुल की बन्नो, बंद गली का आखिरी मकान, सावित्री नंबर दो, इन रचनाओं को याद करना है, ठीक है। और दोस्तों आषाढ़ का एक दिन, मलबे का आदमी, एक और जिंदगी, आद्रा, फौलाद, आकाश जानवर, ये मोहन राकेश की रचना है। अगला क्वेश्चन आपको बताना है, तार सप्तक में संकलित कवियों को राहों के अन्वेषी कहा था, किसने कहा था? तार सप्तक में कवि में संकलित कवियों को राहों का अन्वेषी किसने कहा था, ये आपको बताना है।
प्रश्न क्रमांक 79, तार सप्तक में संकलित कवियों को राहों के अन्वेषी किसने कहा? सबसे पहली बात तो ये तार सप्तक के कवियों को, संकलित कवियों को राहों का अन्वेषी कहा गया, और ये किसने कहा? तो आपका उत्तर चला जाता अज्ञेय। अज्ञेय यानी कि बी नंबर, ठीक है, बी नंबर अज्ञेय बिल्कुल सही है। हिंदी काव्य में प्रयोगवाद का प्रारंभ 1943 ईस्वी में अज्ञेय द्वारा प्रथम तार सप्तक के प्रकाशन से माना जाता है, ये आपको पता है। तार सप्तक में सम्मिलित सात कवियों की रचनाएं अब तक प्रचलित कविताओं की लीक से हटकर नई संवेदना, नए भावबोध एवं शिल्प से युक्त थीं, और इसी कारण अज्ञेय ने प्रयोगवादी कवियों का राहों का अन्वेषी कहा था, ठीक है, जिनमें दोस्तों नेमीचंद्र जैन, मुक्ति बोध, भारत भूषण अग्रवाल, प्रभाकर माचवे, गिरजा कुमार माथुर, रामविलास शर्मा, नेमी मुक्त भारत की प्रभागिरी राम की आज्ञा से, नेमी मुक्त भारत की प्रभागिरी राम की आज्ञा से, ये कोट तो आपको पता ही है किसकी कविताएं स्वाधीन भारत का इस्पाती दस्तावेज है, यानी कि दहकता दस्तावेज आपको बताना है। प्रश्न क्रमांक 80, बहुत बढ़िया प्रश्न है। इस्पाती दस्तावेज पूछा जाएगा या फिर दहकता दस्तावेज आपसे पूछा जाएगा, तो किसकी रचनाएं हैं, किसकी कविताएं हैं स्वाधीन भारत का इस्पाती दस्तावेज। प्रश्न क्रमांक 80, 80 में आपको चयन करना है। फटाक से उत्तर बताएंगे आप, किसकी कविताएं स्वाधीन भारत का इस्पाती दस्तावेज हैं। क्या सही आंसर हो जाएगा इसका 80 का। और 80 में आपने चयन किया कि सर किसकी कविता स्वाधीन भारत का इस्पाती दस्तावेज है, तो वो है किसकी, मुक्तिबोध। मुक्तिबोध यानी कि आपका सी नंबर जो है ये बिल्कुल सही है, ठीक है, सी नंबर बिल्कुल सही है। प्रयोगवादी कवि के अग्रणी कवि गजानन माधव मुक्तिबोध की कविताएं स्वाधीन भारत का इस्पाती दस्तावेज है, दहकता दस्तावेज है। मुक्तिबोध में फैंटेसी है, अर्थात जादुई कथा में आधुनिक जीवन के अनुभवों की अभिव्यक्ति है। ब्रह्म राक्षस तथा अंधेरे में जैसी कविताएं इस दृष्टि से उल्लेखनीय है इनकी। चांद का मोह टेढ़ा, भूरी भूरी खाकधूल, है ना, मुक्तिबोध की अन्य काव्य कृतियां हैं। विपात्र सतह से उठता आदमी, सतह से उठता आदमी, है ना, कामायनी, कामायनी एक पुनर्विचार, ये भी आपको याद रखना है दोस्तों। कामायनी एक पुनर्विचार के रचनाकार भी कौन है, मुक्तिबोध है। भूरी भूरी खाकधूल किसकी रचना है, मुक्तिबोध की, है ना। सतह से उठता आदमी ये किसकी रचना है, मुक्तिबोध की। इनको अपन को याद रख लेना, ये पूछी जाती है मुक्तिबोध, है ना। अब अगला क्वेश्चन है दोस्तों, पृथ्वी कल्प किसकी रचना है। प्रश्न क्रमांक 81, पृथ्वी कल्प किसकी रचना है? भवानी प्रसाद मिश्र की, गिरजा कुमार माथुर की, मुक्तिबोध की या फिर धर्मवीर भारती की? और आपका राइट आंसर है पृथ्वी कल्प किसकी रचना है? उत्तर चला जाता है गिरजा कुमार माथुर। गिरजा कुमार माथुर यानी आपका बी नंबर, पृथ्वी कल्प के जो रचनाकार हैं वो गिरजा कुमार माथुर हैं। प्रयोगवादी कविता के प्रमुख कवि गिरजा कुमार माथुर द्वारा रचित काव्य कृतियां पृथ्वी कल्प, कल्पांतर, छाया मत छूना, शिलापंख चमकीले, भीतर नदी की यात्रा, साक्षी रहे वर्तमान, धूप के धान, नाश और निर्माण तथा मंजरी, है ना। अज्ञेय द्वारा संपादित 1943 में प्रकाशित प्रथम तार सप्तक के कवि गिरजा कुमार माथुर की कविता में सामाजिक यथार्थ के प्रति आग्रह, नए बिंबों, प्रतीकों एवं उपमानों का प्रयोग, ये आपको याद रख लेना, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि प्रयोगवाद के, प्रयोगवाद हिंदी कविता की जो नवीन धारा विकसित हुई उसे क्या कहा गया, उसे क्या कहा गया, ये आपको बताना है, ये आपको बताना है, जल्दी से बताना है, ठीक है। फैंटेसी मतलब ये तो लिखा है सीधा सीधा, ये अपन ने यहां पर पढ़ा था, ये फैंटेसी में लिखा है भैया जादुई कथा, जादुई कथा है ना, चमत्कारिक कथा दोस्तों वही कहलाती है फैंटेसी, है ना। जादुई कथा में आधुनिक जीवन के अनुभवों की अभिव्यक्ति हुई है, है ना, तो ये जादुई कथा ये कहलाती है दोस्तों, ठीक है, फैंटेसी। अब यहां पर अपन देखते हैं जिसमें चमत्कार पूर्ण हो, जादुई कथा हो दोस्तों, इस प्रकार की जो होती हैं वो कहलाती हैं, ठीक है। प्रयोगवाद के बाद हिंदी कविता की जो नवीन धारा विकसित हुई उसे क्या कहा जाता है? 82 नई कविता, प्राचीन काव्य, कविता या फिर तार सप्तक। प्रयोगवाद के बाद हिंदी कविता की जो नवीन धारा विकसित हुई उसे क्या कहा जाता है, बताइए। और 82 में आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, आंसर क्या हो जाएगा 82 में नई कविता, नई कविता यानी ए नंबर, ए नंबर आपका बिल्कुल सही है, है ना। प्रयोगवाद के बाद हिंदी कविता की जो नवीन धारा विकसित हुई उसे कहा गया क्या, नई कविता, ठीक है। ये नई कविता आपका बिल्कुल सही है, ए नंबर आपका बिल्कुल सही है। प्रयोग के, प्रयोगवाद के, प्रयोगवाद के बाद हिंदी कविता की जो नवीन धारा विकसित हुई उसे नई कविता कहा जाता है। नई कविता नाम अज्ञेय द्वारा प्रदत्त है, है ना। अज्ञेय प्रयोगवाद के प्रवर्तक हैं एवं उसके सबसे अधिक विरोधकर्ता भी माने जाते हैं। तो यहां से तीन क्वेश्चन बन गए साथियों अपने, कौन कौन से बन गए? एक क्वेश्चन तो आपसे पूछा जाएगा कि नई कविता शब्द का सबसे पहले प्रयोग किसने किया, आपका उत्तर होगा अज्ञेय जी ने। दूसरा क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा अज्ञेय के प्रयोगवाद के प्रवर्तक कौन है, आपका उत्तर होगा अज्ञेय। फिर आपसे तीसरा क्वेश्चन पूछा जाएगा कि प्रयोगवाद का सबसे ज्यादा जो विरोध किया वो किसने किया, तो प्रयोगवाद का सबसे ज्यादा जो विरोध किया वो किया किसने, अज्ञेय ने, अज्ञेय ने, ठीक है। अमन के राग के लेखक कौन है? 83, अमन के राग के लेखक कौन माने जाते? भवानी प्रसाद मिश्र, मुक्तिबोध, शमशेर बहादुर या फिर इनमें से कोई नहीं। अमन के राग, अमन के राग, ये उत्तर क्या हो जाएगा 83 में? अमन के राग के जो लेखक हैं, अमन के राग के जो लेखक हैं वो लेखक है कौन? शमशेर बहादुर सिंह। कौन है? शमशेर बहादुर सिंह, यानी कि उत्तर सी नंबर बिल्कुल सही है। अमन के राग के लेखक शमशेर बहादुर सिंह हैं। अमन का राग दोस्तों सलोना जिसमें आओ ना तथा इतने पास अपने नामक कविताओं के रचयिता प्रयोगवादी काव्यधारा के कवि शमशेर बहादुर। ठीक है, बाकी मुक्तिबोध, चांद का मोह टेढ़ा, लकड़ी का रावण, अंधेरे में तथा ब्रह्म राक्षस प्रमुख हैं। तार सप्तक के कवि भवानी प्रसाद मिश्र है ना, ये प्रमुख काव्य कृतियां सतपुड़ा के जंगल, सन्नाटा, गीत परोस, कमल के फूल, वाणी की दीनता, टूटने का सुख, ये सभी मानी जाती हैं। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन आपको यहां पर बताना है। ये रहा आपके प्रश्न, सागर मुद्रा के लेखक हैं तो कौन है? सागर मुद्रा के लेखक, ये अपन ने कई बार पढ़ा है, ये क्वेश्चन पूछा भी गया है। बताइए सागर मुद्रा के लेखक कौन माने जाते हैं? 84। सागर मुद्रा ये किसकी रचना है? और ये चार विकल्प आपके सामने हैं, उत्तर भी आपको चयन करना है। सभी लोग लाइक जरूर कर देना दोस्तों। 84 में सागर मुद्रा अगर आपसे पूछा गया तब उत्तर भी आपका चला जाता है अज्ञेय की तरफ, है ना। सागर मुद्रा अज्ञेय, मैंने कहा सागर में मुद्रा मिलेगी, बोले सर अज्ञेय, पता नहीं मुद्रा मिलेगी। सागर में अगर मुद्रा फेंक दो तो सागर में मुद्रा मिलेगी क्या? अज्ञेय, अज्ञेय तो अज्ञेय, ठीक है, इसको याद रखेंगे। अब यहां पर देखो, हिंदी की प्रयोगवादी काव्यधारा के प्रवर्तक तथा कहानीकार, उपन्यासकार, निबंधकार व प्रसिद्ध आलोचक सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय की प्रमुख कृतियां हैं, है ना। कौन कौन सी? सागर मुद्रा, भग्न दूत, चिंता, इत्तलम, हरी घास पर क्षण भर, बाबरा हेरी, इंद्रधनुष रौंदे हुए, अरि ओ करुणा प्रभामय, असाध्य बीणा, असाध्य बीणा, ठीक है, आंगन के पार द्वार, सुनहले शैवाल। आपने देखा होगा दोस्तों, लोग क्या करते हैं, सागर में मुद्रा फेंक देते हैं, है ना। नदी निकली, दो का सिक्का फेंक दिया, पांच का सिक्का फेंक दिया, दस का सिक्का फेंक दिया। लोगों ने बोले नदी है, गंगा माई है, दस का सिक्का डाल दो, है ना, नर्मदा माई है, दस का सिक्का डाल दो। क्या है ये? बहुत सारे लोगों को आपने देखा होगा पैसा फेंकते हुए नदियों में, है ना। साकी किस कवि का काव्य संग्रह है? 85 का आंसर बताना है।
साखी किस कवि का काव्य संग्रह है आपको बताना है, और साखी के जो रचनाकार हैं 85 का उत्तर आपको बताना है। 85 में साखी किस कवि का काव्य संग्रह है, वो है विजय देव नारायण शाही। विजय देव नारायण शाही मछली घर भी है इनका, साखी याद रख लेना, साखी विजय देव नारायण शाही का काव्य संग्रह है। ये तीसरे तार सप्तक के कवि हैं। इनके अन्य काव्य संग्रह मछली घर है ना, संवाद तुमसे आदि, जबकि कुंवर नारायण द्वारा रचित काव्य संग्रह चक्रव्यूह, परिवेश हम तुम, आमने सामने, कोई दूसरा नहीं है ना, इनको भी अपन को याद रख लेना है। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन यहां पर है दोस्तों, क्या क्वेश्चन है अपना अगला है, अतिरेकवादी पूर्णता, अतिरेकवादी पूर्णता की तुष्टि करना है ना, कब रहा आसान, मुक्तिबोध द्वारा किया गया यह कथन किस विशेष मना स्थिति का द्योतक है, यानी कि 86, 86 का आंसर अतिरेकवादी पूर्णता, अतिरेकवादी पूर्णता की तुष्टि करना, कब रहा आसान, मुक्तिबोध द्वारा किया गया यह कथन किस विशेष मना स्थिति का द्योतक है। उत्तर आपका हो जाएगा भूखों के दुराग्रह से उत्पन्न असहाय स्थिति, यानी कि आपका राइट आंसर चला जाता है विकल्प नंबर बी की तरफ, और बी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाता है। ठीक है, बी नंबर राइट आंसर, अतिरेक पूर्णता की तुष्टि करना दोस्तों कब रहा आसान, मुक्तिबोध द्वारा किया गया यह कथन भूखों के दुराग्रह उत्पन्न असहाय स्थिति विशेष मना स्थिति का द्योतक माना जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, प्रगतिवादी कवियों में अपनी विचारधारा से कट्टरतापूर्ण जुड़े रहने वाले कवि कौन हैं, बताइए। प्रश्न क्रमांक 87 और 87 का राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? प्रगतिवादी कवियों में अपनी विचारधारा से कट्टरतापूर्ण जुड़े रहने वाले कवि हैं तो कौन है? वीडियो को लाइक करना है दोस्तों, जिन भी साथियों को कोर्स में एडमिशन लेना है बढ़िया ऑफर, लाभ जरूर लें ऑफर का, और दोस्तों अपनी तैयारी के लिए दोस्तों जुट जाएं। होली के बाद इस ऑफर को 31 मार्च तक ये ऑफर है आपके लिए, है ना। तो ये प्रगतिवादी कवियों में अपनी विचारधारा से कट्टरतापूर्ण जुड़े रहने वाले जो कवि थे वो थे गजानन माधव मुक्तिबोध। गजानन माधव मुक्तिबोध, यानी कि आपका उत्तर बी नंबर बिल्कुल सही है, बी आपका सही है। प्रगतिवादी कवियों में अपनी विचारधारा से कट्टरता पूर्वक जुड़े रहने वाले कवि गजानन माधव मुक्तिबोध हैं। हिंदी साहित्य में सर्वाधिक चर्चा के केंद्र में रहने वाले मुक्तिबोध कहानीकार भी थे, है ना, और समीक्षक भी थे। इन्हें प्रगतिशील कविता तथा नई कविता के बीच एक सेतु माना जाता है। इनके द्वारा रचित कविता संग्रह चांद का मुंह टेढ़ा, भूरी भूरी खाकधूल, ये बहुत ही महत्वपूर्ण मानी जाती हैं। धाराओं के अनेक अनेक कवियों को प्रकाशित करके भी उनकी सर्वाधिक आलोचना के पात्र बन जाने वाले जो कवि हैं वो कवि कौन कौन से हैं। दोस्तों अपन पढ़ते हैं प्रयोगवाद में, और प्रयोगवाद में ये चीज पढ़ते हैं कि सर प्रयोगवाद के प्रवर्तक माने जाते अज्ञेय, है ना। और तार सप्तक से दोस्तों, तार सप्तक के प्रारंभ से इस प्रयोगवाद का प्रारंभ माना जाता है और इसका प्रारंभ माना जाता है 1943 से। इतनी चीज तो लगभग सभी लोगों को पता है, ठीक है। फिर एक चीज और आती है दोस्तों, सबसे पहले जो प्रश्न बनता है कि प्रयोगवाद के प्रवर्तक कौन है, एक क्वेश्चन। लेकिन दूसरा क्वेश्चन उसके बाद बन जाता है कि प्रयोगवाद का विरोध सबसे ज्यादा किसने किया, तो यहां पर कंफ्यूज में डाल देता है क्वेश्चन। ऑप्शन में अज्ञेय भी होता है, तब भी आप अज्ञेय नहीं लगाते। क्यों नहीं लगाते? अरे बोले जो प्रयोगवाद का प्रवर्तन करेगा, जो प्रयोगवाद का प्रवर्तक होगा वो प्रयोगवाद का विरोध क्यों करेगा, है ना। तो प्रयोगवाद का सबसे ज्यादा विरोध करने वाले जो थे वो अज्ञेय थे। लेकिन दोस्तों आपको पता है कि अज्ञेय ने नई नई काव्यधाराओं के अनेक अनेक कवियों को प्रकाशित, कवियों की जो रचनाएं हैं उनको दोस्तों प्रकाशित करके उनकी सर्वाधिक आलोचना के पात्र बन जाने वाले जो कवि थे वो कवि और कोई नहीं, वो कवि थे अज्ञेय। वो कवि कौन थे? अज्ञेय, ठीक है। तो यहां पर आपका जो डी नंबर है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। स्तुति जी, माया राम, रविंद्र जी, सतीश जी, सोनू जी, रूपल जी, सभी को धन्यवाद। अब यहां पर आपको बताना है कि नई नई काव्य धाराओं, नई नई काव्य धाराओं के अनेकानेक कवियों को प्रकाशित करके भी उनकी सर्वाधिक आलोचना के पात्र बन जाने वाले कवि हैं अज्ञेय। उन्नीस ईस्वी में आंगन के पार द्वार पर उन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त हुआ था, ये भी आपको पता है दोस्तों। आंगन के पार द्वार के लिए मिला था क्या, जल्दी से बताओ, उन्नीस में, है ना। और कितनी नाव में कितनी बार के लिए क्या मिला था आपको कमेंट में बताना है, है ना। 1978 में इन्हें दोस्तों कितनी नाव में कितनी बार के लिए एक पुरस्कार मिला था, उसका नाम था ज्ञानपीठ पुरस्कार, ठीक है। बाकी इनके भग्नदूत, इत्तलम, हरी घास पर क्षण भर, ये रचना इनकी बहुत ही श्रेष्ठ रचनाएं मानी जाती हैं। और अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से सात गीत वर्ष किसकी कृति है? सात गीत वर्ष कृति के जो लेखक हैं वो कौन है? कमेंट में लिखिए सभी लोग। एक बार वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। और साथियों यहां पर आपको मैंने बताया है कि हिंदी साहित्य का अगर आप कंप्लीट कोर्स पढ़ना चाहते हैं, है ना, साथ ही लाइव क्लास है, रिकॉर्डेड कोर्स हमेशा के साथ ऐसा पढ़ना चाहते हैं दोस्तों, तो आप कोर्स को ज्वाइन कर लीजिए, ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। सात गीत वर्ष किसकी कृति है? सात गीत वर्ष कृति के लेखक कौन है? ये आपसे अगर पूछा गया क्वेश्चन तो दो सेकंड में आपका उत्तर आना चाहिए। और ये सात गीत वर्ष कृति के लेखक कौन है, ये आपसे यहां पर पूछा गया, तब आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाता है दोस्तों। इसका याद रख लेना है, ये सात गीत वर्ष के लेखक कौन है? भवानी प्रसाद मिश्र, है ना। भवानी प्रसाद मिश्र यानी कि सी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। यहां पर थोड़ा सा गंड ए, क्या हो गया दोस्तों, ये सात गीत वर्ष के लेखक कौन माने जाते हैं, जल्दी से बताइए। तो भवानी प्रसाद मिश्र माने जाते हैं, ये आपको याद रख लेना है, सात गीत वर्ष, ठीक है। कि धर्मवीर भारती, जल्दी से बताइए कौन माने जाते हैं। बहुत सारे लोग हैं दोस्तों जो क्या बता रहे हैं? धर्मवीर भारती बता रहे हैं, कुछ लोग भवानी प्रसाद मिश्र बता रहे हैं। तो उत्तर क्या हो जाएगा आपका, है ना? फटाक से बताना है और आपका बिल्कुल सही जो आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा धर्मवीर भारती, है ना। यहां पर कंफ्यूज नहीं होना, उत्तर ए नंबर बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। सात गीत वर्ष के जो लेखक हैं वो धर्मवीर भारती हैं, ठीक है। इसमें कंफ्यूज नहीं होना क्योंकि विकल्प नंबर जो एक है वो बिल्कुल सही हो जाता है, ठीक है। बहुत सारे लोग यहां पर कंफ्यूज जरूर हुए, लेकिन धर्मवीर भारती आपका राइट आंसर है। सात गीत वर्ष के लेखक धर्मवीर भारती। और ठंडा लोहा ये दोस्तों कनुप्रिया सपना अभी भी आद्यांत इनकी अन्य काव्यात्मक कृतियां मानी जाती। किसकी? धर्मवीर भारती की। सूरज का सातवां घोड़ा, गुनाहों का देवता, है ना, ग्यारह सपनों का देश, प्रारंभ व समापन इनके द्वारा लिखित ये प्रसिद्ध उपन्यास माने जाते हैं, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन आपके सामने है, निम्न में से कौन सा कवि तार सप्तक का नहीं है? बताइए। प्रश्न क्रमांक 90 और 90 का आंसर मैंने आपको सात गीत वर्ष याद करवाया था कि धर्म के अपन को क्या करना है, धर्म के सात गीत, है ना, बोले सात गीत वर्ष में सात गीत जरूर गाना है। काय के? धर्म के, धर्म के गाना है, इसलिए धर्मवीर भारती। सात गीत गाना है धर्म के, तो सात गीत वर्ष धर्मवीर भारती, है ना। बहुत बढ़िया, ठीक है, इनको याद करना है। निम्न में से कौन सा कवि तार सप्तक का नहीं है? बताइए। प्रश्न क्रमांक आपका 90 का उत्तर बताना है, कौन सा कवि तार सप्तक का नहीं है? नरेश मेहता, प्रभाकर माचवे, नेमी चंद्र जैन या फिर रामविलास शर्मा। कौन सा कवि तार सप्तक का नहीं है, इसका उत्तर बताना। तार सप्तक मतलब क्या होता है दोस्तों? तार सप्तक मतलब जिसे प्रथम तार सप्तक नहीं बोला जाता, केवल तार। यहां कंफ्यूजन होता है, अरे बहुत सारे लोग बोलते हैं अरे सर तार सप्तक के कवि ये तो हैं, है ना, बोले चाहे प्रथम के हो, द्वितीय के हो, तृतीय किसी के भी हो, ये तार सप्तक के हैं। लेकिन इतना याद रखना है अपन को कि सर जो तार सप्तक के यहां पर पूछा जाता है, ये तीनों तार सप्तक की, चारों तार सप्तक की बात नहीं होती, ये केवल जो प्रथम वाला तार सप्तक है जिसे तार सप्तक के नाम से जाना जाता है, उसकी बस बात हो रही है। यानी कि आपका उत्तर है नरेश मेहता, है ना, नरेश मेहता यानी कि ए नंबर ये नहीं होते, ये नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाता है, है ना। अब आपको दोस्तों बताना है कि नरेश मेहता किस तार सप्तक के कवि माने जाते हैं, किस तार सप्तक से संबंधित थे नरेश मेहता, ये उत्तर आपको बताना है। जब प्रथम से संबंधित नहीं थे तो ये किससे संबंधित थे, बताइए। नरेश मेहता तार सप्तक के कवि नहीं है, बल्कि दूसरा सप्तक के कवि माने जाते हैं। हरि भवानी शकुन करे, शेर नरे रघु धर्म करे, है ना, इसको आपको याद रख लेना। ये दोस्तों नरेश मेहता द्वितीय तार सप्तक के कवि हैं और द्वितीय तार सप्तक से एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि इसमें दोस्तों कौन सी कवित्री हैं, द्वितीय तार सप्तक से संबंधित जो कवित्री हैं वो कौन है? तो अपन ने पढ़ा था हरि भवानी शकुन करे, यानी कि शकुंतला माथुर, है ना। ये दोस्तों मानी जाती हैं द्वितीय तार सप्तक में, और ये द्वितीय तार सप्तक में कवित्री है जो कि एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। तो यहां पर आपको याद रख लेना है दोस्तों, अज्ञेय, मुक्तिबोध, प्रभाकर माचवे, नेमीचंद्र जैन, गिरजा कुमार माथुर, रामविलास शर्मा और भारत भूषण अग्रवाल, ये क्या हैं? ये प्रथम तार सप्तक यानी कि तार सप्तक के कवि माने जाते हैं। हर कैसे अपन ने याद किया था? नेमी मुक्त भारत की प्रभागिरी राम की आज्ञा से, नेमी मुक्त भारत की प्रभागिरी राम की आज्ञा से। तो नेमी से नेमीचंद्र जैन, मुक्त से मुक्तिबोध, है ना। अब अगला क्वेश्चन आपको बताना है कि हरी घास पर क्षण भर किस रचनाकार की रचना है। सरल क्वेश्चन, आसान क्वेश्चन है। उत्तर क्या हो जाएगा? धूमिल, नागार्जुन, अज्ञेय या फिर मुक्तिबोध। प्रश्न क्रमांक 91 और 91 में आपने बिल्कुल सही आंसर चयन किया है कि सर अगर आपने हरी घास पर क्षण भर पूछा है तो इसका उत्तर हो जाएगा क्या? जैसे आपसे अगर हम पूछें कि आप हरी घास पर क्षण भर लेट सकते हो, बोले सर अज्ञेय, अज्ञेय लेट कर देखते हैं, लेट सकते कि नहीं लेट सकते, अभी तो अज्ञेय है, है ना। तो अज्ञेय से क्या बनेगा? हरी घास पर क्षण भर लेट सकते हो, बोले अज्ञेय, तो अज्ञेय यानी कि सी नंबर आपका सही है। हरी घास पर क्षण भर काव्य रचना के रचनाकार अज्ञेय हैं, है ना। इनकी अन्य रचनाओं में इंद्रधनुष रौंदे हुए थे, अरि ओ करुणा प्रभामय, आंगन के पार द्वार, कितनी नाव में कितनी बार, ये सारी की सारी रचनाएं अज्ञेय की मानी जाती हैं। अब अगला क्वेश्चन आपको बताना है कि दोस्तों निम्न में से कौन सी रचना धर्मवीर भारती की है, नहीं है, सॉरी धर्मवीर भारती की नहीं है, तो कौन सी नहीं है धर्मवीर भारती की आपको बताना है। ठेले पर हिमालय, आत्मजयी, अंधा योग या फिर सात गीत वर्ष, कौन सी रचना नहीं है? सभी लोग लाइक और शेयर जरूर करते जाएं अपने मित्रों तक। एक क्लास रोज 9 बजे होती है। जिन भी साथियों को दोस्तों क्या करना है, जिन भी साथियों को एडमिशन लेना है वो एडमिशन ले सकते हैं, है ना। कल लास्ट तारीख है, मतलब 31 तारीख तक ये जो ऑफर चल रहे हैं सभी ऑफर 31 तारीख तक चलेंगे, है ना। तो कौन सी रचना धर्मवीर भारती की नहीं है ये आपसे पूछा गया, तो बोले सर आत्मजयी नहीं है। फिर मैंने पूछा ये आत्मजयी किसकी है, तो आपने बताया कि सर जिसकी भी हो लेकिन ठेले पर हिमालय, सात गीत वर्ष और अंधा योग ये धर्मवीर भारती की है। लेकिन आत्मजयी अगर पूछोगे तो बोले सर कुंवर नारायण उत्तर लगा देना, है ना। आत्मजयी कुंवर नारायण की रचना मानी जाती है, इसको याद रखना। आत्मजयी धर्मवीर भारती की नहीं बल्कि ये कुंवर नारायण की रचना है, जबकि अन्य सभी रचनाएं धर्मवीर भारती की हैं, जैसे ठेले पर हिमालय, है ना, यात्रा वृत्तांत, सात गीत वर्ष, गीत संग्रह तथा अंधा योग, ये गीति नाट्य हैं दोस्तों, इनको अपन को याद रखना है, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन यहाँ पर आता है, अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, ये रहा आपका अगला क्वेश्चन, सतपुड़ा के घने जंगल ऊंगते अनमने जंगल, सतपुड़ा के जंगल ये किसकी रचना है बताइए। सतपुड़ा के घने जंगल ऊंगते अनमने जंगल, तो आप सभी को बताना है सतपुड़ा के जंगल किसकी रचना है। भवानी प्रसाद मिश्र की, शमशेर बहादुर, कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर, गिरजा कुमार माथुर। यानी कि प्रश्न क्रमांक 93, 93 में आपको चयन करना है। अपने सभी मित्रों तक दोस्तों, सभी मित्रों को बताएं जिनको भी हिंदी साहित्य पढ़ना है, है ना, जो भी अपना बेसिक कंप्लीट करना चाहते हो बहुत अच्छे से, ठीक है, तो सभी लोग दोस्तों अपने मित्रों को जरूर बताएं। और एक कंटिन्यू क्लास जो आपकी चलती है, जो कभी मिस आपकी नहीं होती, है ना, सतपुड़ा के जंगल किसकी रचना है, उत्तर हो जाता बोले सर भवानी प्रसाद मिश्र, है ना। जब आप सतपुड़ा के जंगलों में जाओगे तो सबसे पहले भवानी को स्मरण करोगे। क्यों करोगे? क्योंकि सतपुड़ा के घने जंगल ऊंगते अनमने जंगल, है ना। तो दोस्तों ये सतपुड़ा के घने जंगलों में जहां पर शेर भी रहते हैं, तो आप भवानी को याद करोगे। पहले बोले भवानी जा तो रहे हैं घने जंगल में, लेकिन संभाल लेना, है ना। तो भवानी प्रसाद मिश्र सतपुड़ा के जंगल, ठीक है, काव्य रचना के रचनाकार भवानी प्रसाद मिश्र हैं। इनकी प्रमुख रचनाएं हैं कमल के फूल, कमल के फूल, गीत फरोस, गीत फरोस। अब इसमें कंफ्यूज आप लोग हुए थे, सात गीत वर्ष और गीत फरोस। गीत फरोस के रचनाकार भवानी प्रसाद मिश्र, लेकिन सात गीत वर्ष बोले वर्ष में सात गीत गाना है किसके? धर्म के साथ गीत गाना है, तो सात गीत वर्ष धर्मवीर भारती। गीत फरोस, गीत फरोस के रचनाकार भवानी प्रसाद मिश्र, है ना। वाणी की दीनता, टूटने का सुख, बुनी हुई रस्सी और खुशबू के शिलालेख, खुशबू के शिलालेख, ये आपको याद रख लेना। निम्न में से किस कवि का संबंध प्रयोगवाद से नहीं है? किस कवि का नहीं है प्रयोगवाद से, ये आपको चयन करना है। उत्तर आपका राइट क्या हो जाएगा? नागार्जुन, अज्ञेय, मुक्तिबोध या फिर भारत भूषण अग्रवाल। संबंध प्रयोगवाद से नहीं है तो किसका नहीं है प्रयोगवाद से? प्रयोगवाद तो बोले सर बहुत अच्छे से पढ़ा है, किसका संबंध नहीं है प्रयोगवाद से? अज्ञेय तो है, भारत भूषण अग्रवाल भी है, मुक्तिबोध भी है, कौन नहीं है? नागार्जुन। कौन नहीं है? नागार्जुन। बोले सतरंगे पंखों वाली युग धारा, है ना। ये दोस्तों आपका जो ए नंबर है नागार्जुन, ये आपका ए बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। नागार्जुन दोस्तों ये प्रगतिवादी कवि माने जाते हैं। इनका वास्तविक नाम क्या था जल्दी से बताओ।
नागार्जुन का वास्तविक नाम क्या था? मैथिली में ये किस नाम से लिखते थे? ये क्वेश्चन आते हैं, आपको पता होनी चाहिए। अगर पता है तो कमेंट में फटाफट से लिख दो आप, है ना। नागार्जुन कवि प्रगतिवादी कवि हैं, जबकि अन्य सभी ये दोस्तों ये क्या है, प्रयोगवादी कवि हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन, आंगन के पार द्वार के रचनाकार कौन है? आंगन के पार द्वार, आंगन के, अच्छा एक चीज बताना, बहुत अच्छे से बताना, आपके घर में आंगन होगा, आंगन होगा, अब आंगन के, आंगन में एक द्वार होगा, अब आंगन के द्वार आर पार कितनी बार आप निकले दिन में, आपको पता रहता क्या? बताओ। बोले आंगन के पार द्वार कितने पार कितने द्वार, बोले सर अग्गे। बताइए कोई हो, आज आप आंगन के कितने पार द्वार निकले, कितने पार द्वार निकले, तो क्या बोलोगे आप? किसी को डाटा नहीं पता कि हम चार बार बाहर गए या आर पार चार बार निकले। बोले सर अग्गे, सीधा बोल दो अग्गे, तो अग्गे से क्या बनेगा? आंगन के पार द्वार। ये आपका आंगन है, है ना, और ये आंगन का द्वार है ये वाला, ठीक है। अब आंगन के पार द्वार आप कितने बार गए, तो कौन डाटा रखेगा? बोले सर अग्गे, तो सीधा सीधा बोलो ना अग्गे, ठीक है। इसको आंगन के पार द्वार के रचनाकार सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय, है ना। इनकी अन्य रचनाओं में चिंता, भग्नदूत, इत्तलम, इंद्रधनुष रौंदे हुए, हरी घास पर क्षण भर आदि ये मानी जाती हैं। अब दोस्तों यहां पर आते हैं, कौन सा कवि, कौन सा कवि तार सप्तक का नहीं है, कौन सा कवि तार सप्तक का नहीं है, ये आपको बताना है, है ना। ये प्रश्न क्रमांक 96 का आंसर आपको चयन करना है। हिंदी जीवन जी नहीं निकले कोई बात नहीं है, है ना। इन निम्न में से कौन सा कवि तार सप्तक का नहीं है, ये 96 और 96 में आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। आंसर क्या हो जाएगा? कौन सा कवि तार सप्तक का नहीं है। फिर ये बार बार पूछा ही जाता है ये क्वेश्चन तो, है ना, ये क्वेश्चन पूछा ही जाता है कि कौन सा कवि तार सप्तक का कवि नहीं है, ये आपसे पूछा गया। तो अपन ने तो कई बार पढ़ लिया। बोले सर कैसे? नैमी मुक्त भारत की प्रभा गिरी राम की आज्ञा से, नैमी मुक्त भारत की, है ना, तो नैमी मुक्त भारत की प्रभा, प्रभा से प्रभाकर माचपे, गिरी से गिरी, है ना, नैमी मुक्त भारत से मुक्त से मुक्ति बोध, ठीक है, राम की आज्ञा से तो रामविलास शर्मा, ये तीन तो हैं, रघुवीर सहाय नहीं है, है ना। हरि भवानी शकुन करे, शेर नरे रघु धर्म करे, रघु धर्म करे यानी कि द्वितीय, द्वितीय तार सप्तक से संबंधित है, ये डी नंबर लगा दो, द्वितीय, ये द्वितीय से है, प्रथम से नहीं है, यानी कि तार सप्तक से नहीं है, ठीक है, वरन दूसरे तार सप्तक से है, तो ये तो आपको पता ही है। कुंवर नारायण किस तार सब किस, किस सप्तक के कवि हैं, यानी कि तार सप्तक को अच्छे से रटना है, तार सप्तक से एक दो क्वेश्चन बनते हर एग्जाम में, है ना। कुंवर नारायण, और मैंने ट्रिक बहुत अच्छे से बताई है, उसको याद करना है। अब अगला क्वेश्चन है, कुंवर नारायण किस सप्तक के कवि हैं? तार सप्तक के, दूसरा सप्तक के, तीसरा या फिर चौथा तार सप्तक के? बताइए। अपन ने पढ़ा था प्रयाग के कुंवर केदार, है ना, प्रयाग के कुंवर केदार काय के मद में, है याद आप लोगों को कि नहीं है? बताइए, ये ट्रिक मैंने आपको बताया था दोस्तों, है ना। और यहां पर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा 97 में प्रयाग के कुंवर केदार विजय कीर्ति के मद में सर्वेश्वर बने, है ना। तो कुंवर केदार, कुंवर केदार, और दोस्तों ये कुंवर जो केदार थे और ये तीसरे तार सप्तक से संबंधित थे। तीसरे सप्तक के कवि हैं। तीसरा सप्तक का प्रकाशन उन्नीस सौ उनसठ में हुआ था। कुंवर नारायण, है ना, ये आपको याद रख लेना। इनकी रचनाओं में दोस्तों चक्रव्यूह, परिवेश हम तुम, है ना, आमने सामने, आत्मजयी भी इनकी रचना है, इसको याद करना है। यहां पर आते हैं, इसको पढ़ना है अपन को। ये उपमान मैले हो गए हैं, देवता इन प्रतीकों के कर गए हैं कूच, कभी बासन अधिक घिसने से मुलम्मा छूट जाता है। उपर्युक्त पंक्तियां किस कवि की हैं? ये उपमान मैले हो गए हैं, इसका भी आंसर बताना है। तो ये उपमान मैले हो गए हैं, देवता इन प्रतीकों के कर गए हैं कूच, कभी बासन, कभी वासन अधिक घिसने से मुलम्मा छूट जाता है। उपर्युक्त पंक्तियों के रचनाकार कौन माने जाते हैं? कौन माने जाते हैं? ये आपको 98 का आंसर बताना है। अनीता जी, अनीता जी ट्रिकी वीडियो में आप ऐप में जाना, ऐप के कोर्स में जाना, कोर्स में जाना और ऐप में ट्रिकी वीडियो का फोल्डर बना है, ट्रिकी वीडियो में जाना, वहां पर प्रयोगवाद कंटिन्यू जो अलग अलग टॉपिक के दिए हैं प्रयोगवाद में जाना, वहां तार सप्तक के कवियों की ट्रिक मिल जाएगी। और यहां पर आपका ये देवता इन प्रतीकों के कर गए हैं कुछ, ये जो पंक्ति है ये दोस्तों सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय की है, यानी कि आपका उत्तर चला जाता है डी की तरफ, डी नंबर, है ना। ये उपमान मैले, बिल्कुल ये उपमान मैले छूट जाता है उपर्युक्त पंक्तियां, ये दोस्तों किसकी है? अज्ञेय जी की पंक्ति है, है ना। अगला क्वेश्चन आपको बताना है कि निम्न में से किस रचना में पौराणिक चरित्र, पौराणिक चरित्र नचिकेता के, नचिकेता के माध्यम से कवि अपना मत प्रकट करता, प्रकट करता है, बताइए, व्यक्त करता है, ये बताना है। तो किस रचना में पौराणिक चरित्र नचिकेता, नचिकेता के माध्यम से, वो रचना कौन सी है? ये रचना तो कई बार पूछी भी गई है दोस्तों, ठीक है, ये रचना पूछी भी गई है कि पौराणिक चरित्र नचिकेता के माध्यम से कवि अपना मत व्यक्त करता है, तो वो रचना कौन सी है, है ना, वो रचना आपसे पूछी जाती है। और वो रचना है दोस्तों कुंवर नारायण की, और कुंवर नारायण की वो रचना है आत्मजयी, है ना। आत्मजयी रचना में दोस्तों नचिकेता के माध्यम से, है ना, अपना कवि अपना मत व्यक्त करता है। और ये आत्मजयी रचना के रचनाकार कौन है? तो बोले सर कुंवर नारायण। कुंवर लोग बोले सर आत्म होते, कुमार यानी कि कुमारे आत्मजयी होते हैं कि नहीं होते?
है ना। अब आत्मजयी तो बोलेंगे ही कुंवर लोग, कुंवर लोग कैसे होते, बोले सर आत्मजयी, है ना। तो ये पौराणिक चरित्र नचिकेता के माध्यम से अपना मत व्यक्त करते हैं, इनको याद रखो। निम्न में से किन का संबंध सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय से है, तो ये बताना है, अज्ञेय से बताना किन का संबंध है। ये विकल्प है, ये कूट भी आपको दिया है यहाँ पर, ये कूट है आत्मचेतस, विचार कविता, बाबरा अहेरी, जापानी लोक कथा का रचनात्मक उपयोग। बताइए कौन सी दोस्तों इनका रचनाओं का संबंध अज्ञेय से है, अज्ञेय से बताओ किसका है अज्ञेय से। तो आपको पता है आत्मचेतस अज्ञेय, बाबरा अहेरी अज्ञेय, जापानी लोक कथा का रचनात्मक उपयोग ये भी अज्ञेय की है, यानी कि ए, सी और डी, यानी कि यहां पर देखा अपन ने उत्तर चला जाएगा अपना ए, सी और डी, डी नंबर आपका सही हो जाएगा। यहां पर देखो सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय का संबंध आत्मचेतस, चिंता नदी के दीप, है ना, बाबरा अहेरी तो दुसूर को समर्पित, है ना, बाबरा और जापानी लोक कथा का रचनात्मक उपयोग असाध्य बीना से है, जबकि विचार कविता से अज्ञेय का संबंध नहीं है, ये आपको पता है। प्रकाशन काल की दृष्टि से हरिवंश राय बच्चन की रचनाओं का सही अनुक्रम बताना है। प्रकाशन काल की दृष्टि से सभी लोग बताएंगे दोस्तों, निशा निमंत्रण, प्रणय पत्रिका, है ना, मिलन यामिनी या फिर निशा निमंत्रण। तो चार विकल्प हैं, चार में से आपको चयन करना है कि प्रकाशन काल की दृष्टि से हरिवंश राय बच्चन की जो रचनाओं का सही अनुक्रम है वो क्या सही होगा। हरिवंश राय बच्चन, इनके बारे में अपन पढ़ते हैं कि सर अगर हालाबाद की बात करोगे तो हालाबाद के प्रवर्तक कौन है, हरिवंश राय बच्चन। हरिवंश राय बच्चन की आत्मकथा चार भागों में दोस्तों प्रकाशित है। क्या भूलूं क्या याद करूं, ये इनकी आत्मकथा दोस्तों चार भागों में प्रकाशित है, ठीक है। हरिवंश राय बच्चन, मधुबाला, मधुशाला, मधु कलश, ये इनकी बहुत ही अच्छी रचनाएं मानी जाती हैं। लेकिन यहां पर ये चार विकल्प दिए हैं हरिवंश राय बच्चन की, ये हमेशा पूछी जाती हैं, ठीक है। तो यहां पर दोस्तों आप उत्तर क्या लगाते हो जल्दी से चयन करो, और इसका उत्तर आप लोगों ने लगाया, इसका उत्तर हम यहां पर देखेंगे, ये सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों आपका डी नंबर। डी नंबर में क्या हो जाएगा, निशा निमंत्रण, मिलन यामिनी, प्रणय पत्रिका और जाल समेटा, यानी कि 1938 निशा निमंत्रण, मिलन, मिलन यामिनी, प्रणय पत्रिका और जाल समेटा, जिसमें से सबसे ज्यादा इनकी जो रचना पूछी जाती है वो पूछी जाती है निशा निमंत्रण। कौन सी, कौन सी पूछा जाती है दोस्तों, निशा निमंत्रण पूछी जाती है, ठीक है। और निशा निमंत्रण की रचनाकार ऐसा भी आता है कि इसके रचनाकार कौन है, तो इसके रचनाकार हैं दोस्तों हरिवंश राय बच्चन, ठीक है। मिलन यामिनी, मिलन यामिनी के रचनाकार कौन है, तो हरिवंश राय बच्चन। अगला क्वेश्चन है, कवियों को उनकी रचनाओं के साथ सुमेलित करना है। ये रही दोस्तों रचनाएं। अज्ञेय की कौन सी रचना है बताना है आपको।
नीचे कूट भी दिए हैं, बच्चन की कौन सी है, रघुवीर सहाय की कौन सी है, पंत की कौन सी है, तो बताइए कौन सी कौन सी है, अज्ञेय की कौन सी है आपको पता है, थोड़ा सा देख लो, मन में जिज्ञासा पैदा कर लो। अज्ञेय की रचना कौन सी है, बच्चन की कौन सी है, रघुवीर सहाय की कौन सी है, सुमित्रानंदन पंत की ये रचना कौन सी है। कुरैशी जी चयन करिए। और यहां पर जो आपने चयन किया है, कूट कूट भी आपको नीचे दिए हैं, फिर हम सीधे सीधे यहां पर आते हैं दोस्तों, है ना, कूट भी आपको पूरा नहीं दिख रहा। सुमित्रानंदन पंत की रचना कला और बूढ़ा चांद, पता है 1960 में इसे क्या मिल गया था, इसे मिल गया था साहित्य अकादमी पुरस्कार 1960 में, ठीक है। दीपशिखा एक इसकी रचना है, महादेवी वर्मा की है, है ना। पहले मैं सन्नाटा बुनता हूं अज्ञेय, है ना। सतरंगनी एक इसकी है, बच्चन, है ना। बोले बच्चन ने सतरंगी होली खेली थी, खेली थी कि नहीं खेली थी बच्चन ने? सीढ़ियों पर धूप में रघुवीर सहाय। बोले सीढ़ियों पर धूप में क्यों खड़े हैं? बोले हमारी तो रघुवीर सहाय करते हैं, हमारी तो रघुवीर सहाय करते हैं। तो इसको आपको याद रख लेना है दोस्तों कि सीढ़ियों पर धूप रघुवीर सहाय। सतरंगनी, सतरंगनी होली खेली किसने? बच्चन ने, तो बच्चन। पहले मैं सन्नाटा बुनता हूं अज्ञेय। दीप से का तो पता ही है आपको महादेवी वर्मा की है। कला और बूढ़ा चांद पंत की रचना है, ठीक है। अब यहां पर आते हैं, यहां पर आपको बताना है संबंध पात्रों के साथ सुमेलित करना है कहानियों को, कहानियों को संबंधित पात्रों के साथ सुमेलित करिए, ठीक है। ये सुमेलित करना है दोस्तों, तो इनको अपन सीधे सीधे पढ़ेंगे। ये यहां पर आ जाओ, ये जो प्रश्न है इनको सीधे सीधे यहां पर पढ़ देते हैं। ये देखो, बुद्धगुप्त पात्र किसका है? बुद्धगुप्त पात्र आकाशदीप का है। अतुल किसका है? दिल्ली में एक मौत, है ना, कमलेश्वर की ये कहानी है। बोधा से है, उसने कहा था चंद्रधर शर्मा गुलेरी। और मालती दोस्तों ये कहानी ग्रैंग्रीन की है और ये अज्ञेय की कहानी है। तो आकाशदीप के रचनाकार जयशंकर प्रसाद, दिल्ली में एक मौत कमलेश्वर, ठीक है, उसने कहा था चंद्रधर शर्मा गुलेरी, है ना। ग्रैंग्रीन मालती की, मालती दोस्तों इसके पात्र हैं, अज्ञेय की रचना। तो बुद्धगुप्त किसके पात्र हैं? आकाशदीप के। अतुल किसके पात्र हैं? दिल्ली की मौत, है ना, दिल्ली में एक मौत। बोधा से उसने कहा था, ठीक है, यही है। तो इसको आपको याद रख लेना और ग्रैंगिन इसको याद रखना। असाध्य वीणा किसकी रचना है? असाध्य वीणा के रचनाकार कौन है? बिल्कुल सरल क्वेश्चन है, असाध्य वीणा आपको बताना है। अज्ञेय, मुक्तिबोध, नागार्जुन या फिर निराला।
असाध्य वीणा के रचनाकार कौन है? ये चार विकल्प हैं। असाध्य वीणा दोस्तों ये लंबी कविता मानी जाती है असाध्य वीणा, और इसके रचनाकार आपको बताना है और इसका आंसर सही क्या हो जाएगा। इसका आंसर जो सही होता है असाध्य वीणा किसकी रचना है, उत्तर चला जाता है अज्ञेय की तरफ। अज्ञेय यानी कि ए नंबर। असाध्य वीणा एक लंबी कविता है जिसकी रचयिता है अज्ञेय। यह कविता आंगन के पार द्वार काव्य संग्रह में संग्रहित है। इस दोस्तों प्रकृति इस कृति इस कृति के लिए अज्ञेय जी को उन्नीस ईस्वी में दोस्तों क्या मिला था? साहित्य अकादमी मिला था क्या? किसके लिए मिला था बताइए। यहां पर दोस्तों ये चार रचनाएं असाध्य वीणा के लिए मिला था या कोई और रचना के लिए मिला था? आंगन के पार द्वार के लिए मिला था, किसके लिए? तो बोले सर असाध्य वीणा के लिए नहीं, आंगन के पार द्वार के लिए उन्नीस में इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था, है ना। 1978 में इन्हें दोस्तों कितनी नाव में कितनी बार के लिए क्या मिला था, है ना, कितनी नाव में कितनी बार के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। फिर अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि ब्रह्म राक्षस किसकी कविता है? ब्रह्म राक्षस किसकी कविता है? नागार्जुन की, अज्ञेय की, दिनकर या फिर मुक्तिबोध की? बिल्कुल अलग से बना देंगे वीडियो। ब्रह्म राक्षस किसकी कविता है ये आपको चयन करनी है। ब्रह्म राक्षस के रचनाकार कौन है? फटाक से सभी लोग चयन करेंगे। फटाफट से आपको बताना है कि दोस्तों ब्रह्म राक्षस के रचनाकार कौन माने जाते हैं, और यहां पर आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाता है ब्रह्म राक्षस ये मुक्तिबोध की रचना है। मुक्तिबोध यानी कि सी नंबर। ब्रह्म राक्षस कविता के रचनाकार मुक्तिबोध हैं और इनकी अन्य रचनाएं चांद का मोह टेढ़ा, काठ का सपना, सतह से उठता आदमी, है ना, अंधेरे में भूरी भूरी खाक धूल, कामायनी एक पुनर्विचार, ये सभी रचनाएं इनकी मानी जाती हैं। दोस्तों किसकी? मुक्तिबोध की। कामायनी एक पुनर्विचार भी इनकी एक रचना है। नागार्जुन की बात करें दोस्तों तो ये प्रगतिवादी कवि माने जाते हैं, है ना। युगधारा इनकी रचना है, सतरंगे पंखों वाली, है ना, प्यासी पथराई आंखें, तुमने कहा था, तालाब की मछलियां, पुरानी जूतियों का कोरस इत्यादि, ये सभी रचनाएं मानी जाती हैं नागार्जुन की, इनको याद रखेंगे। अब दोस्तों यहां पर देखें भग्न दूत के रचनाकार कौन है? आपसे पूछा जाता है कि भग्न दूत के रचनाकार कौन है, तो आप बताओगे अज्ञेय। चिंता भी आपको याद रख लेना है, ठीक है। इत्तलम, हरी घास पर छड़भर, बाबरा एहरी, अरियो करुणा प्रभामय, इंद्रधनुष रौंदे हुए थे, आँगन के पार द्वार, कितनी नाव में कितनी बार, ये अज्ञेय की कृतियाँ हैं, है ना। दिनकर की बात करें तो कुरुक्षेत्र, रश्मि रति, उर्वशी, हुंकार, रेणुका संस्कृति के चार अध्याय, परशुराम की प्रतीक्षा, ये दिनकर की कृतियाँ हैं, ठीक है। तार सप्तक के संपादक कौन थे ये आपको बताना है। तार सप्तक के संपादक कौन थे? चार विकल्प हैं तार सप्तक, जिनमें दोस्तों है ना सात कवियों की सात सात जो है कविताएँ इसमें संकलित होती थी, है ना। और ये तार सप्तक क्या था? ये काव्य संग्रह था दोस्तों तार सप्तक, है ना। तो ये आपका जो उत्तर हो जाएगा 106 का, वो उत्तर है क्या? अज्ञेय। तार सप्तक के संपादक कौन है? तो अज्ञेय माने जाते हैं, यानी कि बी नंबर, है ना, अज्ञेय बी नंबर। और अज्ञेय ने दोस्तों आपको पता है सबसे पहले नई कविता शब्द का प्रयोग करने वाले जो थे वो अज्ञेय थे, लेकिन प्रयोगवाद शब्द का सबसे पहले प्रयोग किया था किसने? नंद दुलारे वाजपेयी ने, है ना। और नंद दुलारे वाजपेयी ने पंत को छायावाद का प्रवर्तक माना था, ठीक है। तार सप्तक के संपादक जो हैं अज्ञेय हैं। तार सप्तक का प्रकाशन 1943, सात कवियों की कविताओं का संपादन इन्होंने किया और तार सप्तक के दोस्तों कवि इस प्रकार से माने जाते हैं। पहला तार सप्ताह तार सप्तक 1943, दूसरा तार सप्तक उन्नीस सौ इक्यावन, तीसरा तार सप्तक उन्नीस सौ उनसठ और चौथा सप्तक उन्नीस सौ उन्यासी। तो कुल मिला के कितने तार सप्तक दोस्तों प्रकाशित हुए? चार तार सप्तक प्रकाशित हुए, ठीक है। अब दोस्तों आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर प्रश्न पर आते हैं और यहाँ पर आ जाते हैं कि किस साहित्यकार का संबंध मध्य प्रदेश से है। मध्य प्रदेश से पूछ लिया गया है आपका, मध्य प्रदेश से बताइए किसका संबंध है, ये उत्तर क्या हो जाएगा? धूमिल, हरिवंश राय बच्चन, है ना, हरिवंश राय बच्चन, मोहन राकेश या फिर भवानी प्रसाद मिश्र। किस साहित्यकार का संबंध मध्य प्रदेश से है? मध्य प्रदेश से आपसे पूछा गया और आपको बताना है कि किस साहित्यकार का संबंध मध्य प्रदेश से है। तो ये भवानी प्रसाद मिश्र हैं दोस्तों, जिनकी अपन ने रचनाएँ पढ़ी थी, गीत फरोस पढ़ी थी। इनका जन्म दोस्तों होशंगाबाद मध्य प्रदेश में हुआ था, है ना, ये भी याद रख लेना। दूसरा तार सप्तक कब प्रकाशित हुआ? हाँ, दूसरा तार सप्तक बताना है कि कब प्रकाशित हुआ, 108 का उत्तर। दूसरा सप्तक कब प्रकाशित हुआ? प्रश्न क्रमांक 108 में उन्नीस सौ उनसठ, उन्नीस सौ इक्यावन, उन्नीस सौ सत्तर या फिर 1975। दूसरा सार तार सप्तक, और दूसरा तार सप्तक लगभग सभी लोगों को पता है कि सर 1943 में प्रथम, उन्नीस सौ इक्यावन में द्वितीय, है ना, उन्नीस सौ उनसठ में तृतीय और उन्नीस सौ उन्यासी में चतुर्थ, यानी कि चार। तो दूसरा तार सप्तक उन्नीस सौ बिल्कुल सरल क्वेश्चन आपसे पूछे गए दोस्तों, आत्महत्या के विरुद्ध ये किसकी रचना है? आत्महत्या के विरुद्ध ये किसकी रचना मानी जाती है? जल्दी से वीडियो में लिखो, वीडियो को लाइक शेयर करो। जिन भी साथियों को एडमिशन लेना वो एडमिशन ले सकते हैं। इकतीस तारीख ये ऑफर जो आपका चल रहा है दोस्तों, इकतीस तारीख आपका लास्ट, कल आपका लास्ट दिन होगा ऑफर का, होली ऑफर का, है ना। उसके बाद दोस्तों आत्महत्या के विरुद्ध किसकी रचना है? एक सौ नौ का उत्तर, और एक सौ नौ में आपका सही उत्तर है रघुवीर सहाय। आत्महत्या के विरुद्ध की रचनाकार, एक कई बार क्वेश्चन पूछा गया, रघुवीर सहाय की रचना है। सीढ़ियों पर धूप में रघुवीर सहाय, है ना। हंसो हंसो जल्दी हंसो रघुवीर सहाय, लोग भूल गए हैं रघुवीर सहाय, कुछ पते कुछ चिट्ठियां, एक समय था जब रघुवीर सहाय करते थे, एक समय था जब रघुवीर सहाय करते थे। इनको भी आपको याद रख लेना है, ठीक है। आत्मजयी किसकी कृति है? आत्मजयी, है ना, और अपन ने आत्मजयी कई बार पढ़ा और एक क्वेश्चन कई बार पूछा गया और पूछा भी जाएगा, इसलिए आत्मजयी को तो भूलना नहीं है। बोले सर कुमार लोग जो होते हैं, कुमारे लोग क्या होते हैं? आत्मजयी होते हैं, आत्मजयी। बोले हमें किसी से कोई लेना देना नहीं, हम तो आत्मजयी हैं, आत्मजयी हैं, है ना। तो आत्मजयी किसकी कृति है? कुमार लोग, कुमारे लोग बोलते हैं हम आत्मजयी हैं, तो कुमार से बनेगा कुमार नारायण आत्मजयी, ठीक है। तो ये नंबर आपका बिल्कुल सही है, आत्मजयी, है ना। आत्मजयी काव्य रचना के रचयिता कुंवर नारायण है। अब कुंवर नारायण की रचना दोस्तों चक्रव्यूह, है ना। जो कुंवर लोग होते ना कुमार, ये चक्रव्यूह रचने में पहले नंबर पे आते हैं। बोले कहाँ का चक्रव्यूह रचना है? तो कुमार लोगों को बुला लो। परिवेश हम तुम, कोई दूसरा नहीं, बोले मेरे अलावा कोई दूसरा नहीं होगा, है ना, यही सोचते ना। तो कौन सोचते? कुमार लोग। बाज सिरवा के बहाने कुमार लोग, ये आपको याद रख लेना है। और जी हाँ हुजूर मैं गीत बेचता हूं, किसकी पंक्तियां हैं? किसकी पंक्तियां हैं? एक सौ ग्यारह। जी हाँ हुजूर मैं गीत बेचता हूं, ये पंक्तियां किसकी हैं? अज्ञेय की, गिरजा कुमार माथुर की, भवानी प्रसाद मिश्र की, या फिर शमशेर बहादुर की। जी हाँ हुजूर मैं क्या बेचता हूं? गीत बेचता हूं। ये जो पंक्तियां हैं, ये पंक्तियां मानी जाती हैं दोस्तों किसकी, है ना? ये पंक्तियां हैं भवानी प्रसाद मिश्र, भवानी प्रसाद मिश्र। जी हाँ हुजूर मैं भवानी के गीत बेचता हूं। आपने देखा होगा भवानी के गीत गाते हैं लोग और कैसेट बना के बेचते हैं, है ना। तो ये आपको सी नंबर भवानी प्रसाद मिश्र सही हो जाएगा। जी हाँ हुजूर मैं गीत बेचता हूं, किसके? भवानी के। तो भवानी प्रसाद मिश्र की ये पंक्ति है। गीत फरोश चकित है दुख। अब कहां पहुंच जाओगे? अगर आप भवानी के पास पहुंच जाओ तो दुख भी चकित हो जाएगा, दुख भी चकित हो जाएगा। गांधी पंचसती सतपुड़ा के जंगल, बुनी हुई रस्सी। भवानी के पास जाओ तो आपने देखा होगा ना पचरंगा धागा वाला, बोले सर बुनी हुई रस्सी रखी रहती है, धागा बांधो और आ जाओ, है ना। सूरज का सातवां घोड़ा, ये किसकी रचना है? सूरज का सातवां घोड़ा, है ना। बोले सूरज का सातवां घोड़ा तो अपना धर्म निभा रहा है, चाँद सूरज के बीरन, आपने एक रचना पढ़ी होगी, है ना? पढ़ी है कि नहीं? किसकी पढ़ी है? चाँद सूरज के बीरन की रचनाकार कौन है? कमेंट में सभी को लिखना है। और एक आपको याद रखना, सूरज का सातवां घोड़ा ये किसकी रचना है? तो बोले सर सूरज का सातवां घोड़ा तो अपना धर्म निभा रहा है और धर्मवीर भारत, है ना, धर्मवीर भारती सूरज का सातवां घोड़ा उपन्यास विधा की रचना और इसके रचनाकार हैं दोस्तों धर्मवीर भारती। इनकी रचना ठंडा लोहा, कनुप्रिया कानों को प्रिया लग, प्रिय लगता धर्म तो कनुप्रिया, ठंडा लोहा, लोहा भी ठंडा हो जाता है धर्म की शरण में। सात गीत वर्ष, सात गीत वर्ष, बोले वर्ष में सात गीत गाना है काय के? धर्म के, तो ये धर्मवीर भारती। सात गीत वर्ष धर्म के, तो धर्मवीर भारती। लोहा भी ठंडा हो जाता धर्म की शरण में, तो धर्मवीर भारती। कानों को प्रिय लगता है धर्म, तो कनुप्रिया धर्मवीर भारती। अब आपको एक कमेंट में उत्तर दिया है कि चाँद सूरज के बीरन ये किसकी रचना है, ये आपको बताना है। चाँद सूरज के बीरन की रचनाकार कौन है, इसको आपको कमेंट में लिखना है, इसको दोस्तों आपको बताना है। स्टूडेंट को ऐप डाउनलोड नहीं करते बन रहा है या फिर कर भी लिया है तो कोर्स भी नहीं देख पा रहे हैं, तो मैं आज उनको बता दूं कि ये जो Self Study Classes इस प्रकार से जब आप प्ले स्टोर से करते हैं तो ये आपका वेल जो है आइकन उसमें लगा हुआ है, है ना। तो इस प्रकार से Self Study Classes आपको सर्च करना है और ऐसे आइकन में आपको ऐप मिलने वाला है, ठीक है। तो दोस्तों हम देखें कि प्ले स्टोर में आपको इस प्रकार से दिखेगा ये Self Study Classes, ठीक है। ये प्ले स्टोर में आपको Self Study Classes का ऐप दिखने वाला है, ठीक है। ये इमेज उसमें डली है, ये आइकन, ये लोगो उसमें डला है, ठीक है। अब दोस्तों इसको इंस्टॉल करना है, यहां से आप इंस्टॉल करेंगे, ठीक है। अब इंस्टॉल करेंगे तो वहां पर आपको नंबर मांगेगा, जीमेल नंबर मांगेगा, तो आपको ओटीपी आएगा, तो आप रजिस्टर करके आगे बढ़ेंगे।